Hello friend, welcome to your channel Gyan for exam. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सब जानेंगे जो हमारी सीरीज चल रही थी NCERT Saar Sangrah की, उसमें हम लोग देख रहे थे World Geography को। World Geography की बातें चल रही थी, जिनमें हम लोगों ने इसके पार्ट वन को जाना था और आज ये हमारी होगी पार्ट टू। मैं आप लोगों से क्षमा चाहता हूँ, पिछले दो दिन से कोई भी वीडियो अपलोड नहीं कर पाया, जिसके कारण आज ये पार्ट टू हमारी कुछ टाइम बाद आई है। इसके लिए मैं आप सबसे क्षमा चाहता हूँ और साथ ही आप लोगों का धन्यवाद करता हूँ जिसका, जिसके लिए, क्योंकि आप हमारे साथ बने रहे धैर्यपूर्वक, इसलिए आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। आज ये पार्ट टू होगा जिसमें हम लोग शुरू करेंगे प्रमुख नहरें एवं बांध से, मेजर चैनल्स एंड डैम्स। इससे पहले कि जो लोग चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, जिससे आपको समय-समय पे नोटिफिकेशन मिलता रहे और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर, लाइक, कमेंट्स ज़रूर करेंगे। PDF के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप लोग PDF को डाउनलोड कर लेंगे और वहां पर दिए गए ग्रुप्स से सभी PDF को भी डाउनलोड कर सकते हैं, जहां पर आपको व्हाट्सएप, टेलीग्राम और फेसबुक ग्रुप दिए गए हैं। बहुत सारे लोगों का हमेशा कमेंट आता है, सर पिछले वीडियो जो दिए गए हैं उसके PDF मांगे जाते हैं। आप लोग सभी PDF आपको दिए गए हैं। जो लोग नए होंगे उनको तो व्हाट्सएप पे PDF नहीं मिल पाएंगे क्योंकि व्हाट्सएप पे ऐसे सिस्टम नहीं है, पर आप टेलीग्राम पर एक बार ज़रूर विजिट करेंगे, जहां पर आपको पिछले सभी क्लासेज के PDF मिल जाएंगे। वहां जाएंगे, वहां पर आप जो भी सब्जेक्ट है सब्जेक्ट वाइज आप सर्च करेंगे, वहां आपको सभी PDF सीरीज वाइज मिल जाएगी। चलिए शुरू करेंगे हम लोग प्रमुख नहरें एवं बांध। चलिए बात करें तो पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? पनामा नहर जो है यह जोड़ने का काम करता है प्रशांत महासागर एवं कैरेबियन सागर को। किस नहर को एशिया एवं अफ्रीका महाद्वीप के मध्य की सीमा रेखा माना जाता है? सुएज नहर को। एशिया और अफ्रीका महाद्वीप जो है इसके बीच की जो सीमा रेखा है वह सुएज नहर बनाती है। आपने देखा होगा एशिया महाद्वीप जो है कुछ इस प्रकार से, ऐसा आप लोग एक बार वर्ल्ड विजिट कर लेंगे वर्ल्ड मैप को, और यहाँ पर आप नीचे में देखे होंगे कुछ इस तरह से ऐसे लटका हुआ इधर, यहाँ पर जो ये है यह सुएज नहर एशिया और अफ्रीका के बीच की सीमा रेखा बनाती है।
पॉइंट है, स्वेज नहर विश्व की सबसे बड़ी पोतवाहक नहर है। आगे, सू नहर किन दो झीलों को जोड़ती है? सू नहर जोड़ने का काम करती है सुपीरियर झील और ह्यूरॉन झील को। स्वेज नहर के दोनों सिरों पर कौन से पतन स्थित है? स्वेज नहर जो है यह अफ्रीका और एशिया के बीच में है और इसके दोनों ओर एक साइड में पोर्ट सईद और दूसरे साइड में स्वेज पोर्ट स्थित है। पॉइंट है, पराना नदी पर निर्मित इतेपू बांध विश्व के सबसे बड़े बांधों में से एक है। यह ब्राजील और पराग्वे दो देशों की संयुक्त परियोजना है। जो पराना नदी पर इतेपू बांध है इसके दो साझेदार हैं, ब्राजील और पराग्वे। आगे, अस्वान उच्च बांध कहाँ स्थित है? यह है नील नदी पर स्थित मिस्र में, जिसे कि इजिप्ट के नाम से भी जाना जाता है। कील नहर किन दो सागरों को जोड़ने की काम करती है? कील नहर का जो है वह उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर को जोड़ने का काम करता है। आगे है, विश्व का सबसे लंबा समुद्र सेतु बनाया गया है कहाँ पर? जियोझुंग खाड़ी में। विश्व का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? यह है तजाकिस्तान की स्थित बक्स नदी पर निर्मित रोगन बांध। आगे विश्व के प्रमुख बांध दिए गए हैं, जहां पर बांध का नाम, नदी और देश के नाम दिए गए हैं। पहला है नुरेक बांध। नुरेक बांध जो है वह बक्स नदी पर स्थित रूस में स्थित है। दूसरा है भाखड़ा नांगल बांध। जो भाखड़ा बांध है यह सतलज नदी पर है और भारत में स्थित है। हम लोगों ने अक्सर जब भी पढ़ते, जैसे मैंने अभी पढ़ा भाखड़ा और नांगल, जो नांगल है यह भी सतलज नदी पर है, पर यह वहाँ से दोनों एक जगह पर नहीं है, कुछ दूरी पर भाखड़ा और नांगल बांध है। कुरेवेगावा बांध। कुरेवेगावा बांध जो है वो कुरोवे नदी पर है जापान में। काबोरावास बांध जाम्बेजी नदी पर जाम्बिया में स्थित है। करीबा बांध का संबंध जाम्बेजी नदी पर जाम्बिया से है। आसवान बांध मिस्र नदी सॉरी मिस्र में स्थित नील नदी पर है। अकोसोम्बा बांध जो कि घाना देश में बोल्टा नदी पर स्थित है। अगला है ग्रांड डिक्सेंस। ग्रांड डिक्सेंस जो है स्विट्जरलैंड में स्थित डिक्सेंस नदी पर स्थित है। आगे है बैजोंट। बैजोंट जो बांध है यह इटली के बैजोंट नदी पर स्थित है। ओरिविले बांध। ओरिविले बांध जो है वह अमेरिका में स्थित फीदर नदी पर शामिल है। हुबर बांध। हुबर बांध का भी संबंध अमेरिका के कोलोराडो नदी से है। और बारागाम्बा। बारागाम्बा जो है वह बारागाम्बा नदी पर ऑस्ट्रेलिया में स्थित है।
आगे अब यहाँ पर दी गई है विश्व के प्रमुख नहर एवं उससे संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य, जो कि यहाँ टेबल वाइज है। नहर का नाम किस किस को जोड़ती है और अवस्थिति यानी कि किस देश में स्थित है। अब बात कर ले, पहला शुरू करें तो है सुएज नहर। सुएज नहर जो जोड़ने का काम करती है वह है लाल सागर और भूमध्य सागर के बीच। लाल सागर और रेड सी और भूमध्य सी के बीच में जो है यह जोड़ने का काम करती है और स्थित है मिस्र इजिप्ट में। अगला है पनामा नहर। पनामा नहर जो है यह प्रशांत महासागर को कैरिबियन सागर से जोड़ने का काम करता है और यह स्थित है पनामा कंट्री में। नेक्स्ट है बोलगा डॉन नहर। बोलगा डॉन नहर जो है यह रोस्टोव और स्टालिनग्राद के को जोड़ने का काम करता है और स्थित है रूस में। अगला है कील नहर। कील नहर जो है यह उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर को जोड़ने की काम करती है और स्थित है जर्मनी में। नेक्स्ट उत्तरी सागर नहर जो नॉर्थ सी कैनाल है यह एम्स्टर्डम को उत्तरी सागर से जोड़ती है और स्थित है जर्मनी में। नेक्स्ट है ईरी नहर। ईरी नहर जो है यह अमेरिका में स्थित है और सुपीरियर झील को ह्यूरॉन झील के नाम को जोड़ती है। सुपीरियर झील को ह्यूरॉन झील के नाम झील से जोड़ती है। नेक्स्ट है सू नहर। सू नहर का संबंध भी अमेरिका से है और ईरी झील को मिशिगन झील से जोड़ती है। नेक्स्ट है केपी नहर। केपी नहर जो है यह भारत में स्थित आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु को जोड़ने का काम करती है। आपने देखा होगा इंडिया का जो मैप है कुछ यहाँ पर, यहाँ पर जो ये तमिलनाडु की पार्ट है और यहाँ पर आंध्र प्रदेश की जो भाग है यहीं पर जो स्थित है वह है केपी नहर। केपी नहर जो है यह जोड़ती है आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु को। आगे है गोटा नहर। गोटा नहर स्वीडन में स्थित स्टॉकहोम और गुटेनबर्ग को जोड़ने का काम करती है। नेक्स्ट है मैनचेस्टर नहर। मैनचेस्टर नहर जो है वह ग्रेट, ग्रेट ब्रिटेन और मैनचेस्टर ग्रेट ब्रिटेन में स्थित मैनचेस्टर और लिवरपूल को जोड़ने का काम करती है। नेक्स्ट है बेलैंड नहर। बेलैंड नहर का संबंध जो है यह अमेरिका से है और स्थित है ईरी और ओंटारियो के बीच में। ईरी और ओंटारियो के बीच को जोड़ने का काम करती है। आगे है पनामा नहर अटलांटिक महासागर को प्रशांत महासागर से जोड़ती है और इसकी कुल लंबाई बयासी किलोमीटर है।
अब आगे है हमारा वायुमंडल। वायुमंडल यानी एटमॉस्फेयर। अब यहाँ पर अगर समझने की बात करें तो एक पिक्चर दी गई है ग्राफ, जहाँ पर है वायुमंडल की संरचना व विभिन्न परतें। आप इसे समझने की कोशिश करें तो यहाँ पर आप देख रहे हैं पृथ्वी सतह, पृथ्वी सतह है और इसके ऊपर जो है क्षोभमंडल, क्षोभमंडल है। उसके बाद यहाँ पर बादल है, बिजली है, मेघ है, वर्षा है और यहाँ आठ किलोमीटर, आठ किलोमीटर से अट्ठारह किलोमीटर के बीच में समताप मंडल है। समताप मंडल में और आप यहाँ देख सकते हैं जो वायुयान यानी कि जो वायुयान उड़ते हैं वह समताप मंडल में। उसके बाद है अट्ठारह से पचास किलोमीटर जिसके बीच में है मध्य मंडल। तब है पचास किलोमीटर से अस्सी किलोमीटर जहाँ पर कि आयन मंडल होती है और यहाँ रेडियो तरंगे प्रवाहित होती है। उसके आगे है अस्सी किलोमीटर से 640 किलोमीटर, इस बीच में उल्कापिंडें होती है और बहिर्मंडल जो होती है उसके ऊपर कृत्रिम उपग्रह उड़ती है, यानी कि कृत्रिम उपग्रह को प्रक्षेपित की जाती है। ये थी कुछ एक छोटी सी परिपेट जिसमें वायुमंडल की संरचना और विभिन्न परतें को समझाई गई है। अब हम लोग बातें कर लें वायुमंडल की, तो वायुमंडल जो है यह गैसों का एक आवरण है। पृथ्वी के चारों ओर व्याप्त गैसों का विशाल आवरण जो पृथ्वी का अंग है उसे ही वायुमंडल एटमॉस्फेयर कहा जाता है। आगे है रासायनिक संगठन की दृष्टि से वायुमंडल को दो परतों में बांटा गया है। जो रासायनिक संगठन होती है उसके अनुसार होमोस्फीयर और हेट्रोस्फीयर के रूप में वायुमंडल को बांटी गई है, यानी सममंडल और विषममंडल के रूप में। अधिकांश मौसमी घटनाएं जो है वह होती है ट्रोपोस्फीयर यानी कि क्षोभ मंडल में। जो क्षोभ मंडल है यहाँ पर सभी मौसमी घटनाएं जहाँ पर आपको वर्षा, धूप, जाड़े ये सभी के अनुभव यही क्षोभ मंडल ट्रोपोस्फीयर में देखने को मिलती है। वायुमंडल की कौन सी परत विमानों की उड़ान के लिए आदर्श मानी जाती है? विमान की जो उड़ान है वह होती है समताप मंडल यानी कि स्ट्रेटोस्फीयर। समान ताप वाली जो मंडल है वहीं पर हमारी वायुयान यानी विमान और जेटियाने उड़ान भरा करती है। अगला है ओजोन परत। ओजोन परत वायुमंडल की किस परत में अवस्थित है? यह है समताप मंडल में स्थित। आगे है पृथ्वी की सतह से ओजोन मंडल यानी ओजोनोस्फीयर की ऊंचाई कितनी है? यह जो है पृथ्वी की सतह से कुल पंद्रह से पैंतीस किलोमीटर के बीच की जो सतह है वह है ओजोनोस्फीयर।
रेडियो तरंगों के परावर्तन के लिए वायुमंडल का कौन सा स्तर उत्तरदायी है? जो रेडियो तरंग है ये सभी परिवर्तित होती है आयनोस्फीयर में। आयनोस्फीयर यानी कि आयन मंडल। आगे है, कौन सी अक्रिय गैस वायुमंडल में नहीं पाई जाती? वायुमंडल में नहीं पाने वाली जो अक्रिय गैस है वह है रेडॉन। अगर बात कर ले अक्रिय गैस की तो उसमें जो ओ ग्रुप की जो होती है अठारहवां में, वह helium, neon, argon, krypton, xenon, radon होती है। इनमें जो रेडॉन है वह एक अक्रिय गैस है और वह वायुमंडल में नहीं पाई जाती। अन्य सभी जो अक्रिय गैसें हैं helium, neon, argon, krypton, xenon, यह सभी वायुमंडल में शामिल है। वायुमंडल की कौन सी परत दूरसंचार प्रणाली के लिए उत्तरदायी होती है? दूरसंचार प्रणाली के लिए जो होती है यानी रेडियो तरंगे ये सभी जो होती है वह सभी आयन मंडल में होती है। संचार उपग्रह वायुमंडल के किस स्तर में स्थापित की जाती है? यानी कि जो कम्युनिकेशन सैटेलाइट है यह स्थापित की जाती है बहिर्मंडल एक्सोस्फीयर में। पॉइंट है, पृथ्वी पर हिम से आच्छादित भूमि क्षेत्र सर्वाधिक सूर्य ताप को परावर्तित करता है। पृथ्वी पर सबसे उच्चतम तापक्रम कहाँ पर रिकॉर्ड किए जाते हैं? सबसे ज़्यादा जो उच्चतम तापमान है वह 20 डिग्री उत्तरी अक्षांश में। आगे, साफ रातें मेघयुक्त रातों की अपेक्षा अधिक ठंडी क्यों होती है? क्योंकि जो साफ रातें हैं और जो मेघयुक्त जो रात बनती है उसमें विकिरण की अनुपस्थिति के कारण वह अधिक ठंडी होती है। वायुमंडल में ऑक्सीजन गैस की उपस्थिति कितने किलोमीटर की ऊंचाई तक पाई जाती है? जो ऑक्सीजन गैस है यह लगभग चौंसठ किलोमीटर तक शामिल है और इस कारण हम कह सकते हैं कि जो ऑक्सीजन है यह बाह्य सॉरी आयन मंडल और मध्य मंडल के बीच तक पाई जाती है। विद्युत आवेशित कणों की प्रधानता वायुमंडल की किस परत में पाई जाती है? यह पाई जाती है आयनोस्फीयर आयन मंडल में। पॉइंट दिए गए हैं, समताप मंडल में स्थित ओजोन परत का कार्य भूतल पर पराबैंगनी विकिरण को रोकना है। आगे, ओजोन परत के संरक्षण के लिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर किस वर्ष सहमति बनी थी? यह मॉन्ट्रियल में एक सम्मेलन हुई थी जहां पर वर्ष उन्नीस सौ सतासी में ओजोन परत की संरक्षण के लिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर समझौता हुई थी।
आगे यहाँ दिए गए हैं पॉइंट वाइज पृथ्वी की सतह पर शुष्क वायु का रासायनिक संगठन। पृथ्वी की सतह पर कौन से गैसों की घटक सबसे ज़्यादा है वह परसेंटेज में दी गई है। बात करें तो सबसे ज़्यादा जो है अठहत्तर दशमलव आठ प्रतिशत के साथ वह है नाइट्रोजन। उसके बाद आती है पृथ्वी पर ऑक्सीजन जो कि बीस दशमलव नौ पाँच प्रतिशत है। फिर है ऑर्गन, ऑर्गन जीरो दशमलव नौ तीन प्रतिशत, कार्बन डाइऑक्साइड जीरो दशमलव जीरो तीन छः प्रतिशत, नियॉन जो जीरो दशमलव जीरो दो प्रतिशत, हीलियम जीरो दशमलव जीरो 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 फाइव प्रतिशत, क्रिप्टॉन जीरो दशमलव जीरो जीरो वन प्रतिशत, जेनॉन जीरो दशमलव zero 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 nine प्रतिशत और हाइड्रोजन जीरो दशमलव जीरो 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 फाइव प्रतिशत है, जो कि पृथ्वी की प्रमुख घटक है। यानी सबसे ज़्यादा जो पृथ्वी की घटक है वह है नाइट्रोजन अठहत्तर दशमलव आठ प्रतिशत। आगे पॉइंट है मध्यमंडल यानी मेजोस्फीयर। मध्यमंडल को मेजोस्फीयर के नाम से जाना जाता है, जिस पर सीमा तापमान गिरकर माइनस पंचानवे डिग्री सेल्सियस औसतन तक पहुंच जाता है, जो कि वायुमंडल का न्यूनतम तापमान होती है। वायुमंडल का जो न्यूनतम तापमान है वह हम कह सकते हैं कि माइनस पंचानवे डिग्री सेल्सियस है। अब अगला चैप्टर है हमारा चक्रवात यानी कि साइक्लोन। अब बात करेंगे हम लोग, अगला चैप्टर है चक्रवात यानी साइक्लोन। बात करें तो वायुमंडल में पाए जाने वाले चक्रीय पवन विक्षोभ को चक्रवात के नाम से जाना जाता है। जो चक्रीय विक्षोभ होती है हवाओं की, उसे ही चक्रवात साइक्लोन के नाम से जानी जाती है। और यह जो होती है यह निम्न दाब से उच्च दाब की ओर, सॉरी उच्च दाब से निम्न दाब की ओर चलती है। जहाँ पर निम्न दाब होती है वहाँ पर बाहरी प्रेशर, जहाँ पर हाई प्रेशर होती है वह उस निम्न प्रेशर को, जो लो प्रेशर होती है, उसको भरने की कोशिश करती है और तभी वहाँ पर एक पवनों का विक्षोभ उत्पन्न होती है जिसे साइक्लोन के नाम से जानी जाती है। इनमें पवन की जो दिशा है वह उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुई की दिशा के विपरीत तथा दक्षिणी गोलार्ध में अनुकूल होती है। यानी जो साइक्लोन है यह उत्तरी गोलार्ध में घड़ी की सुई की दिशा यानी कि क्लॉकवाइज में चलती है, सॉरी क्लॉकवाइज के विपरीत यानी कि एंटी क्लॉकवाइज में चलती है, और जब दक्षिणी गोलार्ध में होती है तब यह घड़ी के विपरीत सॉरी अनुकूल दिशा में चलती है जिसे क्लॉकवाइज कहते हैं। उत्तरी गोलार्ध में एंटी क्लॉकवाइज और दक्षिणी गोलार्ध में क्लॉकवाइज चलती है।
बात करें टाइप ऑफ साइक्लोन की तो यह कुल दो प्रकार की होती है, टेम्परेट साइक्लोन और ट्रॉपिकल साइक्लोन। टेम्पलेट टेम्परेट यानी कि शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात और ट्रॉपिकल यानी उष्ण कटिबंधीय चक्रवात। बात करें तो कर्क रेखा व मकर रेखा के निकट कौन सा चक्रवात उत्पन्न होती है? कर्क रेखा और मकर रेखा की अगर बातें करें तो हमारी जो ये पृथ्वी है इसके बीच में जो भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा है इसके उत्तर की साढ़े तेईस डिग्री और दक्षिण की साढ़े तेईस डिग्री यह कहलाती है कर्क रेखा और मकर रेखा। जीरो डिग्री से ऊपर की जो साढ़े तेईस डिग्री है उसे कर्क रेखा और नीचे की जो है उसे मकर रेखा कहा जाता है। और इसी बीच में जो है चक्रवात सबसे ज़्यादा उष्ण कटिबंधीय चक्रवात कहलाती है। आगे टाइफून चक्रवात से कौन सा क्षेत्र प्रभावित होता है? टाइफून चक्रवात जो है यह चीन सागर में चलती है। पॉइंट है शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात 35 डिग्री से पैंसठ डिग्री अक्षांशों के मध्य चलती है। यानी जो हमारी विषुवत रेखा हुई यानी 90 डिग्री की जो ये पूरा है इसमें जो ऊपर की या तो जाए उत्तर की ओर या दक्षिण की ओर, इस बीच की 35 से पैंसठ डिग्री के बीच की जो अक्षांश होती है उसमें शीतोष्ण कटिबंध चक्रवात आती है। ग्रीष्मकाल में इंटरट्रॉपिकल कन्वरेज जोन का विस्थापन भूमध्य रेखा से किस गोलार्ध की ओर होता है? जो I T C Z है यह गर्मी के मौसम में उत्तरी गोलार्ध की ओर जाती है, विस्थापित होती है। यहाँ पर अगर देखें तो एक डायग्राम दी गई है चक्रवात से संबंधित, जहाँ पर है निम्न दाब। ये जो पॉइंट आप देख रहे हैं यह है निम्न दाब और यहाँ से जो सभी समान प्रेशर की वायु दाब आती है और इसे पूरी करने की कोशिश करती है, इस कारण से ही यह चक्रवात उत्पन्न होती है। जिसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर दी गई है उष्ण वृत्तांत या दक्षिण पूर्व उष्ण चतुर्थांश से और दक्षिण पश्चिम शीत चतुर्थांश से भी आती है और इसे जो मापा जाता है वह मिली बार में मापी जाती है। आगे टॉर्नेडो की तीव्रता के मापन हेतु किस मापक का प्रयोग किया जाता है? टॉर्नेडो की तीव्रता मापी जाती है फुजिटा स्केल द्वारा। पॉइंट है टॉर्नेडो का संबंध मुख्यतः संयुक्त राज्य अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया से। यह टॉर्नेडो जो है यह एक प्रकार की चक्रवातीय प्रणाली है। चक्रवात का नाम ही है जो कि ज़्यादातर अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में चलती है।
अगला है बिली बिली। बिली बिली क्या है? तो यह है उत्तर पश्चिम ऑस्ट्रेलिया का एक उष्ण कटिबंधीय चक्रवात। उष्ण कटिबंधीय चक्रवात है जो कि ऑस्ट्रेलिया में चलती है। बातें कर ले अगर फिर से चक्रवात की, तो चक्रवात निम्न वायुदाब का एक तंत्र होता है जिसमें वायुदाब प्रवणता तीव्र रहती है और चक्रवात में पवन घूमती हुई चलती है। उत्तरी गोलार्ध में इनकी दिशा जो होती है वह वामावर्त और अंदर की ओर होती है। जो उत्तरी दिशा से जो चलती है वह घड़ी की सुई के विपरीत और अंदर की ओर होती है, जबकि दक्षिण की ओर जो चलती है वह दक्षिणावर्त और उसके सामने होती है। आगे, तूफानों की निरंतर गति मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तूफानों की गति मापने के लिए साफिर सिम्पसन स्केल का प्रयोग किया जाता है। अब यहाँ पर दी गई है विश्व के प्रमुख चक्रवात जो कि वर्ष वाइज दी गई है। पहला है 2016। 2016 में रोआनु जो कि बंगाल की खाड़ी में और बरदा बंगाल की खाड़ी में आई थी। अगला है 2017 की। 2017 में मोरा नाम की चक्रवात बंगाल की खाड़ी में आई। हार्वे नाम की चक्रवात मध्य टेक्सास प्रांत यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका में आई और मैथ्यू नाम की चक्रवात वह आई अमेरिका में। आगे है 2018 की। 2018 की है तितली चक्रवाती तूफान जो कि भारत में आई थी। फिर है मेकुनु उत्तरी हिंद महासागर की, सामर सोमालिया गल्फ ऑफ अडन की, लुबान जो अरब समुद्र में आया था, गाजा या गल्फ ऑफ आइलैंड में, हरिकेन माइकल यह संयुक्त राज्य अमेरिका में, टाइफून यूतू फिलीपींस में, हरिकेन बलाका हवाई द्वीप प्रशांत महासागर में उठने वाली चक्रवात थी। 2019 की बात करें तो 2020 में आया था पाबुक जो कि अंडमान द्वीप समूह में थाईलैंड और म्यांमार में आई थी। एक था ओवन जो कि ऑस्ट्रेलिया में आई थी। आगे है 2020 की सभी प्रमुख चक्रवात जिनमें क्लॉडिया, क्लॉडिया जो था यह पश्चिमी इंडोनेशिया की, टीनो वह थी फिजी तुवालू की, डेमियन उत्तरी ऑस्ट्रेलिया की, उबेसी वनुआतु न्यूजीलैंड क्वींसलैंड की, फर्डिनेंड जो चक्रवात थी यह सुंडा द्वीप में आई थी, हेराल्ड यह मेडागास्कर और केप यॉर्क में आई, हेराल्ड जो थी यह पुनः सोलेमन द्वीप और फिजी टोंगा में आया, बोंगफोंग फिलीपींस ताइवान में, अम्फान जो आया था यह भारत बांग्लादेश और श्रीलंका में आई थी जो कि बहुत ही तबाही मचा कर गया था, खास करके तमिलनाडु ये सभी क्षेत्र में। एक आया था आर्थर, यह था उत्तर अमेरिका में।
अब आगे बात करें तो है बैरोमीटर में पारे के स्तर की अचानक गिरावट किस घटना का सूचक है? यह है तूफान के आने की, और जब धीरे धीरे ऊपर की ओर चढ़ती है तो मौसम साफ होने की। आगे शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात उत्तरी गोलार्ध में कब उत्पन्न होती है? शीतोष्ण कटिबंधीय चक्रवात यह उत्पन्न होती है केवल शीत ऋतु में ऋतु में। अगर बात कर ले शीतोष्ण चक्रवात की तो ये जो इनकी उत्पत्ति है वह पछुआ पवनों पछुआ पवनों की पेटी में 30 डिग्री से 35 डिग्री के बीच की जो अक्षांश के मध्य होती है और यह अंडाकार होती है। यह चक्रवात जो है यह पश्चिम से पूरब की ओर चलती है। पश्चिम से पूरब की ओर चलने वाली चक्रवात होती है शीतोष्ण चक्रवात। आगे भारत में चक्रवातीय पूर्वानुमान की जानकारी कौन देता है? यह देने का कार्य करता है दिल्ली स्थित क्षेत्रीय विशेष मौसम विज्ञान केंद्र। आगे है चक्रवात के केंद्र को किस नाम से जाना जाता है? यह जानी जाती है आई ऑफ the cyclone यानी चक्रवात की आंख। पॉइंट उष्णकटिबंधीय चक्रवात उत्तरी दक्षिणी गोलार्ध में पाँच डिग्री से तीस डिग्री अक्षांशों के मध्य उत्पन्न होती है। अगर बात कर ले उष्णकटिबंधीय चक्रवात की तो यह एक निम्न भार का तंत्र है जो उष्णकटिबंधीय अक्षांशों में विकसित होता है और इसका विस्तार जो है वह साढ़े तेईस डिग्री उत्तर कर्क रेखा से साढ़े तेईस डिग्री दक्षिण मकर रेखा के बीच में होती है। उस कटिबंधीय चक्रवात साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी और दक्षिणी कर्क रेखा और मकर रेखा तक होती है और इनकी उत्पत्ति सागरों के पश्चिम छोर के निकट होती है, जहां पर उष्ण उष्णकटिबंधीय धाराएं बहुत अधिक जलवाष्प की पूर्ति करती रहती है। इस तरह की अगर बात करें तो इसमें हरिकेन, टाइफून और टॉर्नेडो जो है यह उष्णकटिबंधीय चक्रवात के रूप में जाने जाते हैं। आगे है संयुक्त राज्य अमेरिका के किस क्षेत्र को टॉर्नेडो एली कहा जाता है? टॉर्नेडो जो है ये एक प्रकार के उष्णकटिबंधीय चक्रवात है और अमेरिका के मिसिसिपी मिसौरी घाटी को टॉर्नेडो एली के नाम से जाना जाता है। आगे पॉइंट है चक्रवात के केंद्र में निम्न दाब जबकि परिधि की ओर उच्च दाब की स्थिति होती है तथा प्रति चक्रवात में इसके विपरीत होती है। यहाँ पर बातें कर रहा है चक्रवात की, तो चक्रवात कह रहा है कि निम्न दाब जो चक्रवात के केंद्र होते हैं वहाँ पर निम्न दाब होती है और उसकी परिधि की ओर उच्च दाब की स्थिति बनती है, जबकि प्रति चक्रवात यानी एंटी साइक्लोन की बात करें तो वहाँ पर परिधि की ओर निम्न दाब और केंद्र की ओर उच्च दाब बनती है।
प्रति चक्रवात जो है वह वृत्ताकार समदाब रेखाओं द्वारा घिरा हुआ वायु का एक ऐसा क्रम होता है जिसके केंद्र में वायुदाब अधिकतम होता है, जो कि बाहर की ओर घटते जाती है। अगर बात करें यहाँ से, तो यहाँ से अगर प्रति चक्रवात में ये आगे की ओर जैसे जैसे जाएगी उसकी क्षमता कम होती जाती है। और प्रति चक्रवात जो है वह लगभग 30 से 35 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलती है और इसके केंद्र में हवाएं ऊपर से नीचे उतरती है, अतः जब केंद्र होती है वहाँ की मौसम साफ होता है। अब आगे है हमारा पवने एवं आर्द्रता। पवन की बात करें, यहाँ पर विंड्स एंड ह्यूमिडिटी के बारे में आप लोग हम जानेंगे। अगर बातें कर ले पवन की, तो पृथ्वी के धरातल पर वायु दाब की भिन्नता के कारण वायु में गति उत्पन्न होती है, जिसे ही पवन कहा जाता है। पवन जो होती है यह पृथ्वी की धरातल की भिन्नताओं के कारण होती है और पवन की दिशा एवं गति को दाब प्रवणता, कैरियोलिस बल, अभिकेंद्रीय त्वरण तथा भूतल से घर्षण प्रभावित करते हैं। आगे देखें, यहाँ से बात करें तो पॉइंट है, दक्षिणी गोलार्ध में हवाओं के बाईं ओर विचलन का कारण क्या है? पृथ्वी का घूर्णन। चालीसा पवनें किस समुद्री से प्रवाहित प्रवाहित होती है? चालीसा पवन जो है यह प्रवाहित होती है हिंद महासागर से। आगे है पॉइंट, उच्च दाब क्षेत्र में भूमध्य रेखा की ओर चलने वाली पवनें व्यापारिक पवनें कहलाती है। जो व्यापारिक पवनें होती है यह उच्च दाब क्षेत्र से भूमध्य रेखा की ओर चलती है। आगे है गर्म एवं शुष्क पवन जोंडा को एंडीज के मैदानी भागों में किस नाम से जाना जाता है? जो जोंडा शुष्क पवन है इसे विंटर फोन के नाम से जानी जाती है एंडीज के मैदान में। दोनों गोलार्धों में 30 डिग्री से 35 डिग्री अक्षांश से 60 डिग्री से 65 डिग्री अक्षांश की ओर चलने वाले अस्थायी पवन को क्या कहते हैं? 30 डिग्री से 35 डिग्री और 60 डिग्री से 65 डिग्री की जो पवन चलती है उसे पछुआ पवन के नाम से जाना जाता है। बात करें अगर पछुआ पवन की, तो पछुआ हवाएं उस प्रदेश में चलती है जो उपोष्ण, उष्ण भार, उच्च भार क्षेत्र अथवा अश्व अक्षांशों के उत्तर में ध्रुव की ओर स्थित होती है और इन पवन को प्रति व्यापारिक पवन या पछुआ पवन कहा जाता है।
साथ ही उत्तरी गोलार्ध में ये दक्षिण पश्चिम में उससे उत्तर पूर्व की ओर तथा दक्षिणी गोलार्ध में पछुआ पवनें उत्तर पश्चिम से दक्षिणी पूर्व दिशा में चलती है और दक्षिणी गोलार्ध में खास करके यह 40 डिग्री से 60 डिग्री अक्षांश के बीच चलती है और इसे गरजता चालीसा, प्रचंड पचासा तथा चीखता साठा भी कहा जाता है। पछुआ पवने को प्रचंड पचासा, चीखता साठा और गरजता चालीसा के नाम से भी जानी जाती है। आगे पॉइंट है, संयुक्त राज्य अमेरिका के मध्य मैदानों पर चिनुक हवाओं के प्रभाव से सर्दियों के में तापमान बढ़ जाता है। आगे है, कैरियोलिस बल की खोज किसने की थी? कैरियोलिस बल की खोज की थी जी जी कैरियोलिस ने। बात कर ले अगर कैरियोलिस बल की, तो पृथ्वी के घूर्णन के कारण हवाओं की दिशा में कुछ अंतर आ जाता है। इस घूर्णन से जनित बल को कॉरियोलिस बल कहा जाता है और इस बल की खोज की थी जी जी कॉरियोलिस ने। आगे आगे पॉइंट है सिरोको। सिरोको पवन के प्रभाव से होने वाली वर्षा को किस नाम से जाना जाता है? सिरोको पवन जब चलती है तो उसे जाना जाता है रक्त वर्षा यानी कि ब्लड रेन के रूप में। बात कर ले अगर सिरोको पवन की, तो यह अत्यंत उष्ण धूल भरी पवन है जो खास करके सहारा मरुस्थल से भूमध्य सागर की ओर चलती है। सिरोको जो है यह सहारा मरुस्थल से भूमध्य सागर की ओर चलती है और यह भूमध्य सागर को पार करने के क्रम में आर्द्रता ग्रहण करती है और माल्टा, सिसिली और इटली तक पहुंचती है। मिस्र में सिरोको पवन को खमसिन के नाम से, ट्यूनीसिया में चिली, लीबिया में गिबली के नाम से जानी जाती है। ध्यान रखेंगे, सिरोको पवनों को मिस्र में जो है खमसिन के नाम से जाना जाता है, ट्यूनीसिया में चिली के नाम से और लीबिया में गिबली के नाम से जाना जाता है। पॉइंट है, स्थानीय पवनें ग्रीष्म ऋतु के छह माह समुद्र से स्थल की ओर तथा शीत ऋतु के छह माह स्थल से समुद्र की ओर चलती है। सिर्फ यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि स्थानीय पवन जो है वह ग्रीष्म ऋतु में समुद्र से स्थल की ओर, जबकि शीत ऋतु में स्थल से समुद्र की ओर चलती है। आगे है डॉक्टर हवा। डॉक्टर विंड को किस नाम से जाना जाता है? डॉक्टर विंड जो है उसे हरमट्टन के नाम से भी जानी जाती है और यह शक्तिशाली पवन है जो कि उत्तर पूर्वी सहारा मरुस्थल में चलती है। ये पवनें जब गुआना तट पर प्रवेश करती है तब ये यहाँ के निवासियों को राहत प्रदान करती है और यह एक प्रकार की स्वास्थ्यवर्धक पवनें होती है, इसलिए इसे डॉक्टर विंड के नाम से जाना जाता है।
रोन नदी से भूमध्य सागर तक प्रवाहित होने वाली मिस्ट्रल किस प्रकार की पवनें हैं? मिस्ट्रल जो है यह ठंडे ध्रुवीय पवन है। अगर बात कर ले हम मिस्ट्रल की तो मिस्ट्रल एक शीतल पवन है जिसका अनुभव रोन की घाटी और जो रोन की नदी यानी कि रोन की जो घाटी है यह फ्रांस में स्थित है। यह रोन घाटी और उसके डेल्टा में चलती है। यहाँ पॉइंट है, दक्षिणी गोलार्ध में 40 डिग्री से पैंसठ डिग्री अक्षांशों के मध्य पछुआ पवन की प्रचंड प्रचंडता को 40 डिग्री अक्षांशों के समीप गरजती चालीसा, 50 डिग्री अक्षांशों के समीप प्रचंड पचासा तथा 60 डिग्री अक्षांशों के समीप चीखती साठा के नाम से जानी जाती है। आगे है विश्व की प्रमुख स्थानीय पवनें। कौन सी पवनें किस स्थान पर चलती है और किस प्रकार की पवनें हैं वह यहाँ पर दी गई है। बात कर ले पहला अगर चिनुक की, तो चिनुक जो है यह रॉकी पर्वत के आसपास की पवनें हैं जो कि गर्म एवं शुष्क हवा है। बातें करें फॉन की, तो फॉन आल्प्स पर्वत और स्विट्जरलैंड के आसपास की पवनें हैं जो कि गर्म एवं शुष्क हवा है। नेक्स्ट है सिरोको। सिरोको जो है एक प्रकार के स्थानीय पवनें हैं जो मिस्र, लीबिया, ट्यूनीसिया, स्पेन, कनारी व मेंडिस द्वीप के आसपास चलती है और यह एक प्रकार की रेत भरी पवनें हैं और गर्म शुष्क पवनें हैं। नेक्स्ट है black roller. Black black roller जो है यह उत्तरी अमेरिका के विशाल मैदानों में बहती है और यह गर्म एवं धूल भरी शुष्क पवनें हैं। सिमुक की बात करें तो सिमुक जो है यह अरब के रेगिस्तान में चलती है और गर्म व शुष्क हवा है। एक जो होती है ये सिमुक है, एक सिमुम भी होती है। एक पवन का नाम है सिमुम और एक का नाम है सिमुक। सिमुक जो है यह अरब रेगिस्तान में चलती है और गर्म व शुष्क पवन है, जबकि सिमुम जो है यह उष्ण धूल भरी पवनें होती है जिसका तापमान उत्तरी सहारा में यानी कि यह सहारा मरुस्थल के आसपास चलती है और उनचास डिग्री सेल्सियस से उनसठ डिग्री सेल्सियस तक रहता है। अगला है हरमटन। हरमटन जिसे डॉक्टर विंड के नाम से भी जाना जाता है और यह सहारा मरुस्थल में चलती है, एक प्रकार की गर्म व शुष्क हवा है। अगला है ब्रिक फील्डर। ब्रिक फील्डर जो कि ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया प्रांत में बहने वाली उष्ण व शुष्क हवा है। अगला है नॉर्वेस्टर। नॉर्वेस्टर जो है यह भारत में भी चलती है, साथ ही उत्तरी न्यूजीलैंड में चलती है। नॉर्वेस्टर को भारत में काल बैसाखी के नाम से जाना जाता है जो कि गर्म व शुष्क हवाएं हैं।
अगला है लू। लू जो है यह उत्तरी भारत के क्षेत्रों में चलने वाली तेज हवाएं हैं जिसमें कि प्रचंड व शुष्क हवाएं होती है। नेक्स्ट है मिस्ट्रल। मिस्ट्रल जो है यह स्पेन और फ्रांस में चलने वाली स्थानीय पवन है जो कि एक प्रकार की ठंडी ध्रुवीय हवाएं हैं। अगला है टेम्पोरल। टेम्पोरल जो है यह मध्य अमेरिका में चलने वाली मानसूनी हवा है। नेक्स्ट है बोरा। बोरा जो है यह शुष्क व अत्यधिक ठंडी हवाएं हैं जो कि इटली व युगोस्लाविया में चलती है। आगे है विलजार्ड। विलजार्ड जो है यह साइबेरिया क्षेत्र, कनाडा और अमेरिका में चलती है जहां पर ध्रुवीय हवाएं होती है। आगे है नॉट्रे। नॉट्रे का संबंध जो है यह ध्रुवीय पवन से है और स्थित है संयुक्त राज्य अमेरिका में। नेक्स्ट है मैस्ट्रो। मैस्ट्रो स्थानीय पर्वत जो है यह उत्तर पश्चिमी पवनें हैं जो कि भूमध्यसागरीय क्षेत्र में चलती है। नेक्स्ट है दक्षिणी वेस्टर्न। दक्षिणी वेस्टर्न जो है यह ऑस्ट्रेलिया के न्यू साउथ वेल्स में चलने वाली तेज व शुष्क ठंडी पवनें हैं। और एक है लेवांटर। लेवांटर जो है यह दक्षिणी स्पेन फ्रांस में पूर्वी ठंडी पवनें हैं। आगे है पॉइंट। पॉइंट में दी गई है ध्रुवीय पवनें उत्तरी गोलार्ध में उत्तर पूर्व से दक्षिण पूर्व की ओर व दक्षिणी गोलार्ध में दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर प्रवाहित होती है। अब आगे चैप्टर है हमारा वन यानी कि फॉरेस्ट। आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर लाइक कमेंट्स करते रहेंगे। बीच बीच में बोलना सही नहीं लगता, आप लोग अपनी मर्जी से स्वेच्छा से इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करेंगे। कम से कम आप लोग अपने डेली दस फ्रेंड्स और दस ग्रुप में तो ज़रूर शेयर करेंगे। अगला चैप्टर है हमारा फॉरेस्ट। बात करें अगर फॉरेस्ट की तो वन बियोम यानी फॉरेस्ट बियोम जो कि दो प्रकार की होती है, सदाबहार वन और पर्णपाती वन। बात करें तो सदाबहार वन को भी चार भागों में बांटी गई है। जो एवरग्रीन फॉरेस्ट है उसे चार भाग में उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, मध्य अक्षांशीय सदाबहार वन, भूमध्य सागरीय सदाबहार वन और शंकुधारी वन के रूप में इसे बांटा गया है। वही जो पर्णपाती वन है इसे दो भाग में मध्य अक्षांशीय और उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वन अथवा मानसूनी वन के नाम से जाना जाता है। पॉइंट है पृथ्वी पर अधिकांश सघन वन कहाँ पाए जाते हैं? यह है विषुवत रेखा के आसपास। पॉइंट शंकुधारी वनों में मुलायम लकड़ी वाले वृक्ष पाए जाते हैं, सॉफ्ट वुड होती है शंकुधारी वन।
भूमध्य रेखा के निकट किस प्रकार के वन पाए जाते हैं? उष्णकटिबंधीय वन। वैश्विक वन क्षेत्र में से किसके विस्तार की प्रतिशतता सर्वाधिक है? शीतोष्ण शंकु वृक्षी वन का। आगे है विस्तृत उष्णकटिबंधीय वर्षा वन कहाँ पाए जाते हैं? कांगो घाटी में। पॉइंट है विषुवतीय प्रदेशों और उष्णकटिबंधीय तटीय प्रदेशों में भारी वर्षा और उच्च तापमान की दशा में सघन, ऊंचे व विश्व के सर्वाधिक विविधतापूर्ण जैव संपदा वाले उष्णकटिबंधीय सदाहरित वन पाए जाते हैं। ये सभी जो है विषुवतीय प्रदेशों में पाई जाती है। आगे विश्व के सबसे बड़े एवं घने वन किस देश में पाई जाती है? यह है ब्राजील का जो वन है वह सबसे बड़ा और घने वन है। विश्व में ईंधन काष्ठ का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? यह है इंडोनेशिया। डेलवर्जिया प्रजाति किस वनस्पति से संबंधित है? यह है शीशम की एक वनस्पति डेलवर्जिया। पॉइंट है मुलायम लकड़ी व लकड़ी की लुगदी का सबसे बड़ा उत्पादक एवं निर्यातक देश कनाडा है। आगे भूमध्य सागरीय वन किस उत्पाद के लिए प्रसिद्ध है? यह है खट्टे फलों के लिए। टुंड्रा प्रदेश का प्रमुख खाद्य पदार्थ क्या है? यह है सील मछली। अब यहाँ पर दी गई है विश्व के वनों का वर्गीकरण, जहाँ पर टेबल में दिए गए हैं वन के प्रकार, वर्षा की मात्रा, प्रमुख वनस्पति और महत्वपूर्ण तथ्य। एक एक करके इसे समझने की प्रयास करेंगे। पहला है उष्णकटिबंधीय सदाबहार एवं अर्ध सदाबहार वन, जिसे वर्षा की मात्रा होती है 200 सेंटीमीटर से अधिक, जिसके प्रमुख वनस्पति में एबिनो, सिनकोना, कैल, महोगनी, रोजवुड और साइडर है। महत्वपूर्ण तथ्य की बातें करें तो अति सघन वन होने के कारण सूर्य का प्रकाश धरातल तक नहीं पहुंच पाता। अपनी पत्तियां अलग अलग समय पर गिराते हैं, इसलिए ये वर्ष भर हरे भरे रहते हैं। अगला है उष्णकटिबंधीय आर्द्र शुष्क या आर्द्र शुष्क पर्णपाती वन, जो कि 100 से 200 सेंटीमीटर तक वर्षा इसे चाहिए होती है और इसके प्रमुख है टीक, साल, सागवान, शीशम, पीपल, नीम, बेल, अमलतास, पलास। ये सभी जो है उष्णकटिबंधीय आर्द्र या शुष्क पर्णपाती वन है और इसकी विशेषता यह है कि इन वनों के पेड़ अपने पत्ते एक नियत समय में गिराते हैं। अगला है पर्वतीय वन। पर्वतीय वन जिसमें देवदार, चीड़, पाइन, स्प्रूस और लाचरा शामिल है। यह शंक्वाकार वृक्ष होती है ताकि पत्तियों पर बर्फ भोजपत्र न ठहर सके।
अगला है कटीले या मरुस्थलीय वन, जिसे वर्षा की जरूरत होती है 60 से 100 सेंटीमीटर या 40 सेंटीमीटर से कम, जिसमें नागफनी, कटीली झाड़ियाँ, खजूर, खैर, बबूल, नीम, कीकड़ ये सभी शामिल है। इन पौधे की जड़ें लंबी तथा पत्तियां छोटी और कांटेदार होती है। सवाना वन, सवाना वन है जिसे वर्षा की जरूरत होती है 40 से 60 सेंटीमीटर और यह छोटे छोटे वृक्षों के साथ घास के मैदान होते हैं। यहाँ की जलवायु अर्ध शुष्क एवं कटिबंधीय होती है। और अगला है मैंग्रोव वन। मैंग्रोव वन जो है यह सुंदरी के पेड़ इसके प्रमुख हैं और यह खारे पानी में भी जीवित रहते हैं। पॉइंट है मध्य अक्षांश में महाद्वीपों के पश्चिमी सीमांतों पर शीतकालीन वर्षा प्रदेश में भूमध्यसागरीय वन पाए जाते हैं। अगला चैप्टर है हमारा जलवायु यानी कि क्लाइमेट। बात करें यहाँ पॉइंट की तो दी गई है ध्रुवीय जलवायु, जहाँ पर शीतकटिबंधीय प्रदेश, शीतोष्ण कटिबंधीय प्रदेश, उपोष्ण कटिबंधीय प्रदेश, उष्ण कटिबंधीय प्रदेश और विषुवतरेखीय प्रदेश के रूप में बांटे गए हैं। और ये सभी जो है ग्लोब पर अवस्थिति दी गई है। जो विषुवतरेखीय है वह 10 डिग्री उत्तर दक्षिण, उष्ण कटिबंधीय प्रदेश 10 से 30 डिग्री उत्तर दक्षिण, उपोष्ण कटिबंधीय 30 से 45 और शीतोष्ण कटिबंधीय प्रदेश 45 से पैंसठ और शीत कटिबंधीय पैंसठ से 90 डिग्री के बीच में है। यहाँ पर जो शामिल है वह है ब्रिटिश तुल या पश्चिमी यूरोपीय जलवायु जो कि शीतोष्ण कटिबंधीय प्रदेश में है, साइबेरियन जलवायु और लॉरेंशियन जलवायु। उपोष्ण कटिबंधीय प्रदेश की बात करें जिनमें शामिल है भूमध्यसागरीय जलवायु, स्टेपी जलवायु, चीन तुल्य जलवायु। उष्ण कटिबंधीय में मरुस्थलीय जलवायु, सूडान या सवाना तुल्य जलवायु और मानसूनी जलवायु। वही अगर शीत कटिबंधीय प्रदेश की बात करें तो इसमें शामिल है ध्रुवीय जलवायु और विषुवतीय प्रदेश में विषुवत रेखीय जलवायु। अब आगे पॉइंट है, पृथ्वी के अधिकांश भाग पर किस प्रकार की जलवायु का विस्तार है? शुष्क जलवायु का। विश्व का सबसे ठंडा स्थान कौन सा है? यह है बरखोयांस्क। भूमध्य रेखीय जलवायु यानी मेडिटेरेनियन क्लाइमेट किन अक्षांशों के मध्य पाई जाती है? यह है भूमध्य रेखा से 10 डिग्री उत्तर और दक्षिण में। पॉइंट है एल नीनो और दक्षिणी दोलन अल्पकालिक जलवायु संबंधी भविष्य भारहित भारतीय उपमहाद्वीप में विरल क्षीण मानसूनी वर्षा से संबंधित है। एल नीनो का संबंध जो है यह भारतीय उपमहाद्वीप में विरल क्षीण मानसूनी वर्षा से संबंधित है।
आगे है कर्क रेखा एवं मकर रेखा के मध्य कौन से जलवायु प्रदेश पाए जाते हैं? यह है उष्णकटिबंधीय जलवायु प्रदेश जो कि साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश के बीच में है। नॉर्वे में किस ऋतु में वर्षा होती है? शीत ऋतु में। अफ्रीका और उत्तरी एवं दक्षिणी तटीय प्रदेश में किस प्रकार की जलवायु पाई जाती है? भूमध्य सागरीय जलवायु। भूमध्य सागरीय क्षेत्रों में बाहरी वर्षा कब होती है? शीत ऋतु में। पॉइंट है, उष्णकटिबंधीय सवाना प्रदेश की जलवायु की मुख्य विशेषता निश्चित शुष्क तथा आर्द्र ऋतु है। जो उष्णकटिबंधीय सवाना प्रदेश है उसकी जलवायु निश्चित शुष्क और आर्द्र होती है। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण में बी अक्षर किस जलवायु को निरूपित करता है? बी अक्षर जो है यह शुष्क जलवायु से संबंधित है और कोपेन यानी कि कोपेनहेगन में जो एक जलवायु सम्मेलन हुई थी उसमें शुष्क जलवायु को बी अक्षर से निरूपित किया गया। विश्व का आर्द्रतम स्थान कौन सा है? मासिनराम मेघालय। एक समय पे चेरापूंजी था जो भी मेघालय में ही था, उसके बाद यह मासिनराम बन गया। आगे है कोपेन की सी एस जलवायु किन क्षेत्रों में पाई जाती है? सी एस जलवायु है भूमध्यसागरीय क्षेत्र में। आगे है भूमध्यसागरीय जलवायु किन अक्षांशों के मध्य पाई जाती है? तीस डिग्री से पैंतालीस डिग्री उत्तर पश्चिम भूमध्यसागरीय जलवायु कहलाती है। वर्षा की मात्रा किस पर निर्भर करती है? वर्षा की मात्रा जो है यह पूर्ण रूप से निर्भर होती है वायुमंडल की नमी पर। अब यहाँ दिए गए हैं कोपेन के जलवायु वर्गीकरण, जलवायु के प्रकार और कूट अक्षर। पहला है उष्णकटिबंधीय आर्द्र जलवायु जिसे दर्शाया गया है ए एफ से, इसे आप लोग ध्यान रखेंगे और PDF में एक बार और पढ़ लेंगे। उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु ए एम, उष्णकटिबंधीय आर्द्र व शुष्क जलवायु ए डब्ल्यू, उष्णकटिबंधीय स्टेपी जलवायु बी एस एच, उष्णकटिबंधीय मरुस्थलीय जलवायु बी डब्ल्यू एच, मध्य अक्षांशीय स्टेपी जलवायु बी एस के, मध्य अक्षांशीय शीत मरुस्थलीय जलवायु बी डब्ल्यू के, पश्चिमी यूरोप तुल्य जलवायु सी एफ, भूमध्य सागरीय जलवायु सी एस, चीन तुल्य जलवायु सी डब्ल्यू, शीतार्द्र जलवायु डी एफ, शीत शीतार्द्र जलवायु डी डब्ल्यू, टुंड्रा जलवायु ई टी और ध्रुवीय हिमटोपी ई एफ। इसे आप लोग या तो वीडियो को एक बार पॉज करके या PDF में एक बार ध्यान से जरूर पढ़ लेंगे। आगे पॉइंट है विषुवत रेखा के निकट वर्ष भर भारी वर्षा होती है जिससे जलवायु उष्णार्द्र रहती है तथा मौसम सघन वनस्पति पाई जाती है।
आगे यहाँ पर वैश्विक जलवायु का वर्गीकरण, जहाँ पर टेबल में दिए गए हैं जलवायु के प्रकार, संबंधित तथ्य और प्रमुख वनस्पति। पहला जलवायु है विषुवत रेखीय जलवायु प्रदेश, जिसमें संबंधित है संवहनीय वर्षा और वर्ष भर उच्च तापमान, जिसमें संवहनीय वर्षा जो है वह लगभग 200 सेंटीमीटर पूरे वर्ष होती है। और प्रमुख वनस्पति है एबोनी, सिनकोना, रबड़, बांस एवं महोगनी। अगला है उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु प्रदेश, जिससे संबंधित है तापमान मौसम के अनुसार बदलता रहता है और गन्ना, कपास, चाय, कहवा एवं खाद्यान्न फसलें प्रमुख फसल है। अगला है सवाना तुल्य जलवायु प्रदेश, जिसके तथ्य के रूप में जाने तो वर्ष भर उच्च तापमान, किंतु ग्रीष्म ऋतु में शीत ऋतु में सूर्य की किरणें हल्की तिरछी पड़ती है। यहाँ कम ऊंचाई के वृक्षों सहित घास के बृहत मैदान होते हैं। आगे है मरुस्थलीय जलवायु, जो कि दैनिक और वार्षिक तापांतर दोनों अधिक, औसत वार्षिक वर्षा 25 सेंटीमीटर से भी कम और यहाँ कटीली और छोटी झाड़ियाँ पाई जाती है। आगे है भूमध्य सागरीय जलवायु प्रदेश, जहाँ ग्रीष्मकाल शुष्क आर्द्र शीतकाल और अधिकांश वर्षा शीतकाल में होती है। यह जैतून, अंजीर तथा खट्टे व रसदार फल जैसे संतरा, शीतकाल में अंगूर, नींबू आदि भूमध्य सागरीय जलवायु प्रदेश फसल है। अगला स्टेपी तुल जलवायु प्रदेश, जो कि ग्रीष्म ऋतु व शीत ऋतु के तापमान में अंतर को दर्शाता है और यहाँ वृक्ष रहित घास के मैदान होते हैं। आगे है चीनी तुल चीन तुल जलवायु प्रदेश, जिसमें ग्रीष्म ऋतु में हवाएं समुद्र से स्थल की ओर प्रवाहित होती है, जबकि शीत ऋतु में इसके विपरीत स्थल से समुद्र की ओर प्रवाहित होती है। ओक, चेस्टनट एवं पाइन इसके प्रमुख फसल है। आगे है ब्रिटिश तुल्य जलवायु प्रदेश, जहां पर पछुआ पवनों का प्रभाव वर्ष भर तथा पूरे वर्ष भर लगभग समान रूप से वर्षा ग्रीष्म ऋतु की तुलना में शीत ऋतु से अधिक होती है। स्प्रूस, फर व सिडार के वृक्ष प्रमुख फसलें हैं। साइबेरियन जलवायु प्रदेश, जहां वार्षिक वर्षा अत्यंत कम तथा वार्षिक तापांतर अधिक होती है। लार्च, स्प्रूस एवं पाइन के वृक्ष पाए जाते हैं। आगे है लॉरेंशियन जलवायु प्रदेश, जो सामान्यतः वर्ष भर वर्षा होती है, जहां शीत ऋतु की तुलना ग्रीष्म ऋतु में अधिक होती है। चीड़, हेमलॉक, प्रेरी घास के मैदान ये सभी लॉरेंशियन जलवायु प्रदेश है। आगे है टुंड्रा जलवायु प्रदेश, जो कि ग्रीष्म सूर्य के प्रकाश का अभाव तथा दैनिक तापांतर जहाँ पर न्यूनतम होती है और यहाँ पर मॉस एवं काई पाई जाती है।
आगे है हेकिस्टोथर्म पौधे के लिए अनुकूल तापीय दशाएं क्या होती है? बहुत कम ताप। पॉइंट है दक्षिण एशिया में स्थित बांग्लादेश मानसूनी जलवायु क्षेत्र के अंतर्गत आता है। दैनिक एवं वार्षिक तापांतर दोनों किस जलवायु क्षेत्र में अधिक होते हैं? यह है मरुस्थलीय जलवायु प्रदेश। आगे है उष्णकटिबंधीय जलवायु का सर्वाधिक विस्तार किस महाद्वीप में हुआ है? अफ्रीका महाद्वीप। पवनों का मौसमी उत्क्रमण किसका प्रारूपी अभिलक्षण है? मानसूनी जलवायु का। टुंड्रा बंजर भूमि शब्द किस भाषा के लिए से लिया गया है? टुंड्रा शब्द जो है यह फिनिश भाषा से ली गई है, जो कि फिनलैंड की एक भाषा है। आगे है कालाहारी और सहारा मरुस्थल की जलवायु बहुत ही गर्म एवं शुष्क है, जहां वर्षा नाम मात्र की होती है। कालाहारी मरुस्थल जो है वह बोत्सवाना में स्थित है। अब अगला पार्ट है हमारा, अगला चैप्टर मृदा यानी कि सॉइल। सॉइल की बात करें, बातें करें अगर सॉइल की मृदा की, तो ये दी गई है यहाँ पर उसके कुछ डायग्राम जिसे आप लोग PDF में देख लेंगे। आगे है पॉइंट, केशिका क्रिया सबसे अधिक प्रभावशाली किस मिट्टी में होती है? जो कैपिलरी एक्शन है यह सर्वाधिक प्रभावशाली चिकनी मिट्टी में होती है। अब यहाँ पर दी गई है फेड पेडल्फर मृदा के प्रकार। यहाँ पर समझे तो मृदा और उसकी विशेषताएं दी गई है। पहला है धूसर पॉडजोल। यह उप आर्कटिक जलवायु प्रदेश के टैगा व कोंधारी वनों में होती है और यह अम्लीय मिट्टी होती है जिसका पीएच मान चार होता है। अगला है धूसर भूरी पॉडजोल, जो कि मध्य अक्षांशीय पतझड़ वनों की पेटी में पाई जाती है और धूसर भूरी पॉडजोल में ह्यूमस अधिक होती है। आगे है लाल पीली पॉडजोल, जो कि उपोष्ण आर्द्र जलवायु प्रदेशों में पॉडजोलाइजेशन व लैटेराइजेशन प्रक्रिया से निर्मित होती है। नेक्स्ट है लाल पॉडजोल या टेरारोसा, जो कि भूमध्यसागरीय प्रदेशों और चूना प्रधान क्षेत्रों में पाई जाती है, जहां फेरस ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण लाल होती है। फेरस ऑक्साइड Fe2O3 उसके रासायनिक सूत्र हैं। आगे है लैटेराइट मिट्टी, जो कि उच्च तापमान व प्रचुर वर्षा वाले उष्णकटिबंधीय वन क्षेत्रों में ऊपरी भागों में Fe2O3 तथा Al aluminium के लवणों की अधिकता है। आगे है पेडोकल मृदा के प्रकार। पहला है प्रेरी मिट्टी, जो कि शीतोष्ण आर्द्र प्रदेश में होती है और ह्यूमस की अधिकता के कारण इसका रंग काला भूरा होता है। प्रेरी मिट्टी का जो रंग है ह्यूमस के कारण काला और भूरा होता है। अगला है सेरोजेम या धूसर मरुस्थलीय मिट्टी, जो कि मध्य अक्षांशीय शुष्क मरुस्थलों में क्षारीय मिट्टी यानी कि पीएच मान आठ से अधिक होती है।
अगला है चेरनोजम। चेरनोजम जो है यह सर्वाधिक उपजाऊ और भुरभुरी मिट्टी, ह्यूमस की अधिकता के कारण इसका रंग काला होता है। आगे है लाल चेस्टनट और लाल भूरी मिट्टी, जो कि मिट्टी सवाना प्रदेश के अर्धशुष्क भागों में पाई जाती है। आगे है चेस्टनट, जो कि चेरनोजम मिट्टी के शुष्क भागों में गहरे भूरे रंग की होती है। आगे है लाल मरुस्थलीय मिट्टी, यह उष्णकटिबंधीय शुष्क मरुस्थलीय प्रदेशों की मिट्टी की होती है। और नेक्स्ट है टुंड्रा प्रदेश की मिट्टी, जो कि अल्प विकसित मृदा जिसमें जैव तत्व व महत्वपूर्ण खनिजों का अभाव होता है, क्योंकि यह जो टुंड्रा है यह ज़्यादातर शीत क्षेत्र में पाई जाती है। मृदा अपरदन को किस प्रक्रम द्वारा नियंत्रित किया जाता है? मृदा संरक्षण द्वारा। आगे मृदा निक्षालन किस भौगोलिक क्षेत्र की बड़ी समस्या है? उष्णकटिबंधीय वर्षा वन प्रदेशों की। पॉइंट है टेरारोसा का प्रारूपिक विकास उस भूभाग में होता है जहां चूना पत्थर पाया जाता है। आगे है रेंडजीना टेरारोसा बटेरा रोक्सा मिट्टियां किसके अंतर्गत आती है? कैल्शियम युक्त मिट्टी के अंतर्गत। आगे पॉइंट है मृदा अपरदन के प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष कारक। वनों की कटाई, अति पशुचारण, अब अवैज्ञानिक कृषि, रासायनिक उर्वरक, कीटनाशकों का अधिक प्रयोग, अधिक सिंचाई, बांधों का निर्माण, बहुउद्देशीय परियोजनाएं, जल प्रवाह की समस्या, हरित क्रांति के विविध अवयव, नगरीकरण, औद्योगिकरण, सड़क निर्माण, खनन कार्य आदि मृदा अपरदन के प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष कारक है। पॉइंट है कोनधारी वन प्रदेशों में पाई जाने वाली मिट्टियों को पॉडजोल के नाम से जाना जाता है। अगला चैप्टर है अपना प्रजाति या या जनजातियां, ट्राइब्स के बारे में जानना है। आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर, लाइक, कमेंट जरूर करेंगे। बात कर ले अब प्रजातियां या जनजातियां की, तो पहला है पॉइंट अफ्रीका महाद्वीप की मूल जनजाति पिग्मी किस नदी घाटी में पाई जाती है? यह है कांगो नदी घाटी में। आगे खानाबदोश जनजाति मुख्यतः किस क्षेत्र में पाए जाते हैं? शुष्क क्षेत्र में। जुलू जनजाति किस देश में पाई जाती है? दक्षिण अफ्रीका में। पॉइंट है कुर्दिश मूल के लोग आर्मेनिया, अजरबैजान, ईरान एवं इराक देशों में पाए जाते हैं, जो मूलतः पशुपालक कृषक वर्ग में आते हैं। किस महाद्वीप को मानव जाति का जन्म स्थल कहा जाता है? मानव जाति का जन्म स्थल माना जाता है अफ्रीका महाद्वीप को। जिप्सी जनजाति का मूल स्थान किसे माना जाता है? जिप्सी जनजाति भारत में पाई जाती है।
आगे है, विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या किस मानव प्रजाति की है? वह है मंगोलॉइड की। आगे पॉइंट है, अधिकांशतः एस्किमो जनजाति ग्रीनलैंड द्वीप पर निवास करती है। इसे के अतिरिक्त यह उत्तरी कनाडा, अलास्का एवं पूर्वी साइबेरिया में भी पाया जाता है। एस्किमो कहाँ के निवासी हैं? यह है टुंड्रा प्रदेश के। सेमांग जनजाति कहाँ की निवासी है? मलेशिया की। बुशमैन जनजाति विश्व के किस क्षेत्र से संबंधित है? मरुस्थल अफ्रीका कालाहारी से। कालाहारी बोत्सवाना में स्थित है। आगे है, लैप्स जनजाति के निवास के लिए कौन सा प्रदेश प्रसिद्ध है? स्कैंडिनेविया। अब यहाँ पर टेबल में दिए गए हैं विश्व के अन्य प्रमुख जनजातियां तथा उनके निवास क्षेत्र। एक एक करके इसे समझेंगे और आप लोग एक बार PDF में भी इसे ध्यानपूर्वक पढ़ लेंगे। पहला है आइनू। आइनू का संबंध है जापान के मूल निवासी होती है आइनू। अंडमानी जो कि भारत के अंडमान तथा निकोबार में रहने वाला आदिवासी है। हान जो कि चीन के मूल निवासी है। पिग्मी विषुवतीय रेखीय अफ्रीका के बौने लोग होते हैं पिग्मी जो कि कांगो घाटी बेसिन में पाई जाती है। किर्गिज एशिया का स्टेपी भाग में। बंतु अफ्रीका के विषुवत रेखीय भाग के निवासी हैं। कुबू सुमात्रा इंडोनेशिया में। बद्दू अरब सीरिया और उत्तरी अफ्रीका के मरुस्थलीय भाग में। कुर्द जो कि इराक, ईरान, आर्मेनिया, अजरबैजान के पठारी क्षेत्रों में रहने वाले पशुपालक कृषक जनजाति है कुर्द। बर्बर जो कि मोरक्को, अल्जीरिया और ट्यूनीशिया में पाई जाती है। ब्लैकफुट उत्तर पश्चिम संयुक्त राज्य अमेरिका तथा दक्षिण पश्चिम कनाडा में। माओरी न्यूजीलैंड में। बोरा यह दक्षिण पूर्वी कोलंबिया तथा ब्राजील के समीपवर्ती क्षेत्र में। मसाई केन्या, उत्तरी तंजानिया तथा पूर्वी युगांडा में। नायर केरल के मालाबार तट पर रहने वाली जनजाति नायर के नाम से जानी जाती है। बुशमैन यह अफ्रीका का कालाहारी मरुस्थल में पाए जाते हैं। उइघुर तारिम बेसिन यानी मध्य एशिया में। एस्किमो उत्तरी कनाडा, ग्रीनलैंड, अलास्का तथा पूर्वी साइबेरिया में। न्यू एरर सूडान में। सेमोअन पेलोनी सॉरी पोलिनेशिया के सेमाओ द्वीप के निवासी हैं सेओमन। हुतु लोकतांत्रिक गणराज्य कांगो यानी पूर्व जायरे और रवांडा गणराज्य तथा बुरुंडी में स्थित है। आगे है सेमांग जो कि मलेशिया में स्थित है। इन्यूट इन्यूट है आर्कटिक टुंड्रा के एस्किमो में। तीव नाइजीरिया के तटीय भाग में। जारवा दक्षिणी अंडमान में। बेद्दा श्रीलंका में। जवाई जावा इंडोनेशिया में। हो संयुक्त राज्य अमेरिका के ओलंपिक प्रायद्वीप में रहने वाले रेड इंडियन हो के नाम से जानी जाती है।
यूइत यूइत है साइबेरिया तथा अलास्का के सेंट लॉरेंस द्वीप में और टोडा दक्षिणी भारत के नीलगिरी की पहाड़ियों में। आगे है एबोरिजेंस जनजाति ऑस्ट्रेलिया के क्वींसलैंड, नॉर्दर्न टेरिटरी तथा पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया में निवास करती है। आगे पॉइंट है अब अगला चैप्टर हमारा कृषि एवं पशुपालन, एग्रीकल्चर एंड एनिमल हस्बेंड्री। बात करें तो यहाँ पर है कृषि के प्रकार, टाइप्स ऑफ फार्मिंग, जिनमें दी गई है झूम कृषि, निर्वाह कृषि, वाणिज्यिक बागानी कृषि, गहन कृषि, विस्तृत वाणिज्यिक कृषि, रेचिंग कृषि, सहकारी कृषि और जीरो फार्मिंग कृषि। पॉइंट है पहला, एक फसली कृषि की क्या विशेषता है? व्यापारिक अन्य कृषि। जैविक खाद के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? एजोला का। पॉइंट है छोटे क्षेत्रों में अधिक मानव श्रम की आवश्यकता व्यापारिक बागवानी कृषि क्षेत्र में होती है। एक फसल प्रणाली जिसके अंतर्गत फसलों को पेड़ों की कतारों के मध्य के स्थान में उगाया जाता है उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? उसे एले क्रॉपिंग के नाम से जानी जाती है। सर्वप्रथम उच्च किस्म के बीज विकसित करने का श्रेय किस देश को दिया जाता है? अर्जेंटीना को। यहाँ पर दिए गए हैं कृषि संबंधित महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संस्थान संगठन और उसके मुख्यालय दिए गए हैं। पहला है खाद्य एवं कृषि संगठन जिसका मुख्यालय है इटली के रोम में। अगला है विश्व मौसम विज्ञान संस्थान जिनेवा स्विट्जरलैंड में। खाद्य नीति अनुसंधान संस्थान वाशिंगटन डीसी संयुक्त राज्य अमेरिका में। अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान का संस्थान मनीला फिलीपींस में। उष्णकटिबंधीय कृषि संस्थान लागोस नाइजीरिया में। आगे है नीलहरी शैवाल किस एक फसल का उत्पादन बढ़ाने के लिए जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है? जो ब्लू ग्रीन अलगी है वह जैव उर्वरक यानी बायो फर्टिलाइजर धान के रूप में प्रयुक्त किया जाता है। सैक्रोमेंटा सैन जोआक्विन घाटी जो अंगूर एवं खट्टे फलों के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है कहाँ स्थित है? सैक्रोमेंटो जॉन सैन जोआक्विन घाटी मध्य अमेरिका में। आगे है कत्था बनाने हेतु किस वृक्ष की लकड़ी का प्रयोग किया जाता है? खैर वृक्ष की। तुंगिया कृषि किस देश में की जाती है? म्यांमार में। मोका कॉफी का उत्पादन किस क्षेत्र में किया जाता है? यमन में। अब यहाँ टेबल दिए गए हैं विश्व की स्थानांतरणशील कृषि एवं उनके क्षेत्र। एक साइड है कृषि के नाम, दूसरे साइड है क्षेत्र।
बात करें तो रेक कृषि वियतनाम तथा लाओस में, टाबी मालागासी में, मसोले मध्य अफ्रीका कांगो जायरे नदी घाटी क्षेत्र में, फैग भूमध्यरेखीय अफ्रीकी देश में, लोगन पश्चिमी अफ्रीका में, बरबेका कोनुलू या मैक्सिको या कोमिले में। आप लोग इसे PDF में एक बार ध्यान से और पढ़ लेंगे या वीडियो को पॉज करके वहाँ से भी देख लेंगे। मिल्पा मध्य अमेरिका, युकाटन एवं ग्वाटेमाला में, इलायची ग्वाडेलूप में, डिंजुना सुमात्रा में, मिल्पा मैक्सिको एवं मध्य अमेरिका देश में, कोनुका वेनेजुएला एवं ब्राजील में, चेतेमिनी युगांडा, जाम्बिया एवं जिम्बाब्वे में, कैगिन फिलीपींस में, तुग्या या टोग्या म्यांमार बर्मा में, चेन्ना श्रीलंका में, लेदांग जावा एवं मलेशिया में, तमराई या ट्यूराल थाईलैंड में, हुमा या हुआ जावा एवं इंडोनेशिया में। पॉइंट है, गन्ना उष्णकटिबंधीय पौधा है जिसके उत्पादन के लिए औसत तापमान 21 डिग्री सेल्सियस से 27 डिग्री सेल्सियस तथा वार्षिक वर्षा 75 से 100 सेंटीमीटर उपयुक्त होती है। आगे है कृषि के प्रकार एवं संबंधित उत्पाद। विटीकल्चर का संबंध अंगूरों का व्यापारिक स्तर पर उत्पादन से, पिसीकल्चर अथवा एक्वाकल्चर का संबंध व्यापारिक स्तर पर की जाने वाली मछली पालन की क्रिया, सेरीकल्चर रेशम उत्पादन से, हॉर्टिकल्चर यह है फलों के उत्पादन से, ओलिविकल्चर जैतून की कृषि से, आर्बरीकल्चर यह है विशेष प्रकार की वृक्ष एवं झाड़ियों की कृषि जिनमें उनका संरक्षण व संवर्धन भी सम्मिलित होते हैं। एपीकल्चर यह है शहद उत्पादन हेतु मधुमक्खी पालन, फ्लोरिकल्चर फलों की कृषि, सिल्वीकल्चर वनों के संरक्षण एवं संवर्धन से संबंधित, वेजीकल्चर दक्षिण पूर्वी एशिया में आदि मानव द्वारा की गई प्रारंभिक आदिम कृषि वेजीकल्चर के रूप में जानी जाती है। नेमरीकल्चर या आदिम व्यवस्था की कृषि जिसमें वनों से फल, फूल व कंदमूल संग्रह किया जाता है। ओलेरीकल्चर जमीन पर फैलने वाली सब्जियों की व्यापारिक कृषि। मेरीकल्चर व्यापारिक उद्देश्य से समुद्री जीवों के उत्पादन की क्रिया। हॉर्टिकल्चर व्यापारिक स्तर पर उन्नत प्रजाति के घोड़ों व खच्चरों का पालन हॉर्टिकल्चर के रूप में जाना जाता है। वर्मीकल्चर यह है केचुआ पालन से संबंधित कृषि उत्पादन के लिए। मोरिकल्चर रेशम कीट हेतु शहतूत की कृषि, शहतूत की कृषि के लिए मोरिकल्चर। एरोपोनिक पौधों की वायु में उगाना एरोपोनिक कहलाता है। पोमोलॉजी फल विज्ञान। आगे है मुख्य भोजन के रूप में मक्का का प्रयोग कहाँ किया जाता है? मध्य अफ्रीका में।
आगे, हेरोइन किस कृषि उत्पाद में निर्मित की जाती है? अफीम पोस्ता से। गेहूं तथा चावल दोनों फसलों की दृष्टि से विश्व का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? चीन। विश्व में सबसे अधिक गन्ना उत्पादक देश कौन सा है? ब्राजील। पॉइंट है, विश्व में सबसे अधिक कपास का उत्पादन चीन में होता है। कॉटन उत्पादन में चीन अग्रणी है। विश्व में चुकंदर के दो सबसे बड़े उत्पादक देश रूस एवं फ्रांस। अरण्य यानी अरंडी अथवा तेल बीज का सबसे बड़ा उत्पादक देश भारत। विश्व में नारियल का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? इंडोनेशिया। तंबाकू उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान किस देश का है? चीन। पॉइंट है, श्रीलंका में पर्ण किट्टू रोग फैलने के कारण कॉफी की कृषि बंद कर दी गई है। चाय का सर्वाधिक निर्यात कौन सा देश करता है? चीन। चाय में कौन सा पदार्थ पाया जाता है? थीन। विश्व में मूंगफली का सर्वाधिक उत्पादन किस देश में होता है? चीन। मूंगफली के उत्पादन में भारत का स्थान दूसरा। सोयाबीन का सबसे बड़ा उत्पादक देश संयुक्त राज्य अमेरिका। सबसे बड़ा चीनी निर्यातक देश ब्राजील। विश्व में प्राकृतिक रबड़ के दो अग्रणी उत्पादक राष्ट्र, पहला थाईलैंड और दूसरा इंडोनेशिया। पॉइंट है, विश्व की लगभग एक तिहाई प्राकृतिक रबड़ का उत्पादन केवल थाईलैंड में होता है। विश्व में केले का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? भारत। रोबस्टा किस उत्पाद की एक प्रजाति है? कॉफी की। विश्व का सबसे गर्म और हल्का शहतूत किस देश में पैदा होता है? चीन में। पॉइंट है, चाय एक सदाबहार झाड़ीनुमा उष्णकटिबंधीय मानसूनी प्रदेश का पौधा है जो थिया सिनेसिस नामक पौधे का वंशज है। अगला चैप्टर है हमारा खनिज यानी मिनरल्स। बातें कर ले तो पहला पॉइंट है, डोनबास क्षेत्र किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? कोयला के लिए। जापान किस अयस्क के उत्पादन में आत्मनिर्भर है? कोबाल्ट में। दक्षिणी अमेरिका में खनिजों का प्रमुख भंडार क्षेत्र कौन सा है? पैटागोनिया का पठार। पॉइंट है, पृथ्वी के भूगर्भ में सबसे अधिक निकेल धातु पाई जाती है, उसके बाद लोहा का स्थान है। आगे, रुकवा झील क्षेत्र तंजानिया किस खनिज के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? जो रुकवा झील है यह तंजानिया में स्थित है और कोयला के लिए प्रसिद्ध है। जोहान्सबर्ग किस धातु के लिए प्रसिद्ध है? स्वर्ण खनन हेतु। पॉइंट है, कोयला, कच्चा तेल व प्राकृतिक गैस जीवाश्म ईंधन का उदाहरण है। कोयला किस प्रकार की चट्टानों का उदाहरण है? परतदार चट्टान का।
कुलगार्डी रवाना ऑस्ट्रेलिया के किस प्रांत में स्थित है? वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में। पेट्रोलियम के निर्यातक की मात्रा के आधार पर देश अवरोही क्रम में क्या है? यानी जो पेट्रोलियम के जो निर्यात करने वाले देश हैं, जिसमें सऊदी अरब सबसे ज़्यादा, फिर रूस, फिर इराक। बाकू किस खनिज उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? पेट्रोलियम के लिए। विश्व में पेट्रोलियम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? यूएसए। यहाँ दी गई है पेट्रोलियम के प्रमुख खनन प्रदेश। अमेरिका का जो है उसमें अल्पेशियन क्षेत्र, गल्फ तटीय क्षेत्र और कैलिफोर्निया। सऊदी अरब में है दम्माम, धावर व धाहरान। कुवैत का बुरहान पहाड़ी जो कि विश्व का बृहत्तम संचित भंडार है बुरहान पहाड़ी। ईरान का लाली, करमसा, नफ्त सफ़ीद और हफ्तकेल। पूर्व सोवियत संघ का बोल्गा, यूराल क्षेत्र और बाकू क्षेत्र। इराक का किरकुक, मोसुल, बसरा और तिक्रित। यह सभी जो है यह सभी बढ़ते सॉरी बढ़ते से घटते क्रम में दी गई है। आगे है विश्व के तीन अग्रणी कच्चे तेल उत्पादकों का सही क्रम। कच्चा तेल में सबसे ज़्यादा अमेरिका, फिर सऊदी अरब, तब रूस। मैग्नीज के शीर्ष भंडारक राष्ट्र कौन कौन से हैं? तो उनमें है दक्षिण अफ्रीका सबसे ज़्यादा मैग्नीज में, फिर यूक्रेन, तब ब्राजील। दक्षिण पूर्वी एशिया का सबसे बड़ा खनिज तेल उत्पादक देश है इंडोनेशिया। आगे है पॉइंट कच्चे तेल के शीर्ष उत्पादक एवं भंडारक राष्ट्र। प्रथम स्थान पर है उत्पादक राष्ट्र में अमेरिका और भंडारक में वेनेजुएला। दूसरे स्थान पर है उत्पादक में सऊदी अरब और भंडारक भी सऊदी अरब। तीसरा है उत्पादक में रूस और भंडारक में कनाडा। आगे विश्व का सबसे बड़ा प्रमाणित तेल भंडार कहाँ स्थित है? सर्टिफाइड ऑयल रिजर्व वेनेजुएला में। गैसोहाल का सबसे बड़ा उत्पादक एवं उपभोक्ता कौन सा देश है? ब्राजील। विश्व में प्राकृतिक गैस के प्रमुख उत्पादक क्षेत्र कुछ इस प्रकार से। यूएसए यूएसए का टेक्सास, लुइसियाना, ओल्काहो सॉरी ओक्लाहोमा और न्यू मैक्सिको या वहाँ की प्रमुख उत्पादक क्षेत्र है। कनाडा की अल्बर्टा व ब्रिटिश कोलंबिया, रूस का स्टावरपोल, क्रांसे नेदार और ओरेनबर्ग और बुकटिल। परमाणु ऊर्जा के दो मुख्य खनिज कौन से हैं? थोरियम एवं यूरेनियम। सेलांगोर तथा पिनांग किस देश का सुप्रसिद्ध उत्पादक है? मलेशिया। यूरेनियम अयस्क निक्षेप के लिए कौन सा देश प्रसिद्ध है? कनाडा। विश्व की प्रसिद्ध तांबे की खान चुक्वी कमाटा कहाँ स्थित है? चुक्वी कमाटा जो कि तांबे के लिए प्रसिद्ध है, चिली में स्थित है। टीन कहाँ से प्राप्त होता है? पालसर सॉरी प्लासर निक्षेप से।
यहाँ दिए गए हैं थोरियम भंडारक शीर्ष राष्ट्र। प्रथम भंडारक में है भारत में, जहाँ पर नौ लाख तिरसठ हजार टन है। दूसरा है अमेरिका चार लाख चालीस हजार टन और तीसरा है ऑस्ट्रेलिया तीन लाख टन। विश्व में यूरेनियम के सर्वाधिक भंडार किस देश में स्थित है? ऑस्ट्रेलिया में। भारत जो है थोरियम भंडार में सर्वाधिक है। यूरेनियम के प्रमुख अयस्क कौन से हैं? यूरेनिनाइट, पिच ब्लेड के नाम से जो जाना जाता है, यूरेनाइट और थोरियनाइट। पॉइंट है, लौह इस्पात के लिए प्रसिद्ध कनाडा के हैमिल्टन शहर को कनाडा का बर्मिंघम कहा जाता है। जो लौह इस्पात है कनाडा का हैमिल्टन शहर, इसे कनाडा का बर्मिंघम कहा जाता है। आगे है विश्व के शीर्ष तीन यूरेनियम उत्पादक राष्ट्र। प्रथम है कजाकिस्तान तेईस हजार आठ सौ टन, दूसरा है कनाडा तेरह हजार तीन सौ पच्चीस टन और तीसरा है ऑस्ट्रेलिया पाँच हजार छः सौ बहत्तर टन। आगे टंगस्टन का सर्वाधिक उत्पादक राष्ट्र कौन सा है? चीन। विश्व भर में परमाणु ऊर्जा के बाद गैर पारंपरिक ऊर्जा का दूसरा सबसे बड़ा स्रोत कौन सा है? पवन ऊर्जा। अभ्रक सीट के संचित भंडार की दृष्टि से किस देश का विश्व में प्रथम स्थान है? अभ्रक भंडार में भारत का। पवन ऊर्जा की संभावित क्षमता वाले शीर्ष चार राष्ट्र। प्रथम है चीन तैंतीस दशमलव छः प्रतिशत, दूसरा है अमेरिका सत्रह दशमलव दो प्रतिशत, तीसरा है जर्मनी दस दशमलव चार प्रतिशत और चौथा है अपना देश भारत पाँच दशमलव आठ प्रतिशत के साथ पवन ऊर्जा की क्षेत्र में सबसे चौथा नंबर पे। प्रसिद्ध लौह अयस्क क्षेत्र मिडलैंड किस देश में स्थित है? United Kingdom. विश्व में तांबा अयस्क का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? चिली। विश्व में सबसे अधिक कोयला उत्पादन करने वाला देश कौन सा है? चीन। विश्व में सबसे अधिक एल्युमिनियम उत्पादक देश कौन सा है? चीन। आगे है विश्व के शीर्ष तीन सौर ऊर्जा उत्पादक क्षेत्र। पहला है जर्मनी अड़तीस हजार दो सौ पाँच मेगावाट, दूसरा है चीन अट्ठाईस हजार तीन सौ तीस मेगावाट और तीसरा है जापान तेईस हजार चार सौ नौ मेगावाट। आगे पॉइंट है विश्व के कोयले का आधे से अधिक उत्पादन चीन एवं संयुक्त राज्य अमेरिका से होता है। आगे कोयले का सर्वाधिक संचित भंडार किस देश में है? अमेरिका में, संयुक्त राज्य अमेरिका में। विश्व में लौह अयस्क का बृहत्तम उत्पादक है चीन। किरुना लौह अयस्क क्षेत्र किस देश में स्थित है? किरुना यह स्वीडन में स्थित है।
विश्व में टाइटेनियम का अग्रणी उत्पादक देश कौन सा है? चीन। विश्व में बॉक्साइट का बृहत्तम उत्पादक देश ऑस्ट्रेलिया। पॉइंट है, ऑस्ट्रेलिया में स्थित कालगुर्गी गुरली रवाना स्वर्ण उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है। आगे है, विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? मैक्सिको। विश्व में टीन का अग्रणी उत्पादक राष्ट्र कौन सा है? टीन उत्पादन में चीन। हीरा का सबसे बड़ा उत्पादक देश रूस। अफ्रीका का सर्वाधिक तांबा उत्पादक देश जाम्बिया। अब यहाँ दी गई है प्रमुख खनिज उत्पादक शीर्ष राष्ट्र। बात करें तो एल्युमिनियम में चीन, रूस और भारत। बॉक्साइट में ऑस्ट्रेलिया, चीन, गुयाना, क्रोमाइट दक्षिण अफ्रीका, तुर्की और कजाकिस्तान। ये सभी जो दिए गए हैं फर्स्ट, सेकंड और थर्ड के रूप में दिए गए हैं। कोयला में चीन, फिर भारत, तब अमेरिका। कोबाल्ट में कांगो गणराज्य, फिर कैलेडोनिया, तब चीन। तांबा में चिली, पेरू और चीन। हीरा में रूस, बोत्सवाना, कनाडा। स्वर्ण में चीन, ऑस्ट्रेलिया और रूस। ग्रेफाइट में चीन, भारत, तब ब्राजील। जिप्सम में चीन, ईरान और थाईलैंड। लौह अयस्क में चीन, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील। जस्ता में चीन, पेरू, ऑस्ट्रेलिया। मैग्नीज अयस्क दक्षिण अफ्रीका, चीन और ऑस्ट्रेलिया। अभ्रक जो कि प्राकृतिक रूप से ब्राजील, चीन और तुर्की। निकेल कनाडा, ऑस्ट्रेलिया और चीन। चांदी मैक्सिको, पेरू, तब चीन। टंगस्टन चीन, वियतनाम, रूस। मॉलिब्डेनम चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका और चिली। सीसा चीन, ऑस्ट्रेलिया, पेरू। प्लेटिनम दक्षिण अफ्रीका, रूस और जिम्बाब्वे। आगे पॉइंट है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मेसाबी रेंज लौह अयस्क उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है और मेसाबी रेंज यूएसए में स्थित है। अगला चैप्टर है हमारा उद्योग यानी इंडस्ट्री। अब हम लोग जानेंगे उद्योग इंडस्ट्री से संबंधित प्रमुख तथ्य। पहला है, लौह इस्पात उद्योग में मुख्यतः किस कोयले का प्रयोग किया जाता है? बिटुमिनस कोयला का। यूएसए की सिलिकॉन वैली वैली कहाँ स्थित है? सैन फ्रांसिस्को, उत्तरी कैलिफोर्निया में। कौन सा नगर जापानी सूती वस्त्र उद्योग का प्रमुख केंद्र है? ओसाका। पॉइंट है, सूती वस्त्र उद्योग के लिए आर्द्र जलवायु तथा समुद्री सबील उपयुक्त मानी जाती है। आगे, विश्व में सूती वस्त्रों का अग्रणी उत्पादक देश कौन सा है? चीन। रूर बेसिन किस देश का प्रसिद्ध औद्योगिक क्षेत्र है? जर्मनी का।
ऊन का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? चीन। विश्व में पोटाश उर्वरक का सर्वाधिक भंडार किस देश में स्थित है? कनाडा। औद्योगिक शहरों के उपनाम यहाँ पर दिए गए हैं, कौन से शहर को किस उपनाम से जानी जाती है? पहला है औद्योगिक शहर गोरकी। गोरकी को रूस का डेट्रॉइट कहा जाता है। पीथमपुर को भारत का डेट्रॉइट, ट्यूरिन को इटली का डेट्रॉइट, विंडसर को कनाडा का डेट्रॉइट, नागोया को जापान का डेट्रॉइट, शंघाई को चीन का मैनचेस्टर, अहमदाबाद को भारत का मैनचेस्टर, मिलान को इटली का मैनचेस्टर, ओसाका को जापान का मैनचेस्टर, कानपुर को उत्तर भारत का मैनचेस्टर, कोयम्बटूर को दक्षिण भारत का सॉरी मैनचेस्टर, इवानोवा को रूस का मैनचेस्टर, टूला को रूस का पीटर्सबर्ग, जमशेदपुर को भारत का पीटर्सबर्ग, यावाता जापान का पीटर्सबर्ग, हैमिल्टन कनाडा का बर्मिंघम, पीटर्सबर्ग विश्व की इस्पात नगरी। अब आगे यहाँ पर दिए गए हैं विश्व के प्रमुख औद्योगिक केंद्र। पहला है लौह उद्योग के प्रमुख केंद्र अमेरिका का पीटर्सबर्ग, जो कि विश्व की इस्पात राजधानी के नाम से जानी जाती है। विश्व की इस्पात राजधानी पीटर्सबर्ग को कहा जाता है। जापान का ओसाका, कोबे व क्योटो, नागासाकी और कावासाकी। रूस का मॉस्को, मैग्नीटोगोर्स्क और चेल्याबिंस्क और टूला। अगला है वस्त्र उद्योग के प्रमुख केंद्र, जिसमें चीन का Shanghai, Canton, Wuhan, Nanking, Chongqing और बीजिंग। ब्रिटेन का मैनचेस्टर, ब्रैडफोर्ड, डर्बिशायर और लीड्स। भारत का अहमदाबाद, मुंबई, कोलकाता, कोयम्बटूर और मदुरई। अगला है ऊन उद्योग के लिए प्रमुख केंद्र जापान का ओसाका, कोबे तथा टोक्यो, योकोहामा, यूएसए का न्यू इंग्लैंड, लॉरेंस और फिलाडेल्फिया। भारत का धारीवाल, अमृतसर, लुधियाना, खड़ग और मुंबई। रेशम उद्योग के प्रमुख केंद्र में जापान, कनाजावा, तोगिची, इमानाची, क्योटो और फुकुई। यूएसए का न्यू जर्सी, पेंसिल्वेनिया, न्यूयॉर्क और न्यू इंग्लैंड। भारत का कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, जम्मू कश्मीर और असम। तेल शोधन के प्रमुख केंद्र में यूएसए का टेक्सास, कैलिफोर्निया, पेंसिल्वेनिया और न्यू जर्सी। कैरिबियन का वेनेजुएला में आमुए, कैपडन, कोलंबिया। भारत का डिगबोई, ट्राम्बे, विशाखापत्तनम, नूनमाती और बरौनी। अगला है सीमेंट उद्योग के प्रमुख केंद्र में चीन, चीन का शंघाई, यंगाकंकी, हुआंगचिंग, फुसुन और शेनयांग। भारत का आंध्र प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश, कर्नाटक। जापान का हिताची, हैचिनो, निगाता, कोरियामा और उबे।
अगला है ऑटोमोबाइल या कार उत्पादन के प्रमुख केंद्र में यूएसए का डेट्रॉयट, लॉसिंग, पोंटिएक, बिलोरन, फ्लिंट, जापान का कावागुची, टोक्यो, योकोहामा, ओसाका, कोरोआमा और भारत का गुरुग्राम, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, जमशेदपुर। पॉइंट है कागज से लुगदी बनाने के लिए पॉपुलर वृक्ष काष्ठीय कच्चे पदार्थ का प्रयोग किया जाता है। अगला चैप्टर हमारा परिवहन या पतन या बंदरगाह, ट्रांसपोर्ट, पोर्ट और हार्बर। बातें करें इससे संबंधित तथ्य की तो पहला न्यूनतम सड़कों वाला महाद्वीप कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया। सिकान नामक विश्व की सबसे लंबी रेल सड़क सुरंग किस देश में स्थित है? जापान में। तीव्रगामी रेलों के लिए निर्मित भूमिगत यूरो सुरंग द्वारा जुड़ने वाले देश इंग्लैंड एवं फ्रांस है। विश्व में प्रथम रेलमार्ग का निर्माण किस देश में हुआ था? इंग्लैंड में, वर्ष 1835 में। कैनेडियन पैसिफिक रेलवे किन दो स्टेशनों के बीच चलती है? मॉन्ट्रियल एवं वैंकूवर। विश्व का सबसे लंबा सड़क मार्ग कौन सा है? पैन अमेरिकन महामार्ग। पॉइंट है ऑस्ट्रेलियन अंतर महाद्वीपीय रेल मार्ग सिडनी और पर्थ दो नगरों को जोड़ने का काम करता है। आगे उत्तरी अमेरिका में स्थित ग्रेट लेक्स सेंट लॉरेंस आंतरिक जलमार्ग में कुल लंबाई कितनी है? 2400 किलोमीटर। विश्व का सबसे बड़ा पोताश्रय कहाँ स्थित है? शंघाई, चीन में। वेनेजुएला के पतन नगरों में किस एक को तेल पतन के रूप में विकसित किया गया? मैरकैबो। अलेक्जेंड्रिया समुद्र पतन स्थित है मिस्र में। पोर्ट डायमंड किस देश में अवस्थित है? दक्षिण अफ्रीका में। आगे राइन जलमार्ग विश्व का सर्वाधिक व्यस्त आंतरिक जलमार्ग है। ग्वादर पतन यानी ग्वादर पोर्ट किस देश में स्थित है? पाकिस्तान में। विश्व का कौन सा बंदरगाह कॉफी बंदरगाह के रूप में प्रसिद्ध है? सेंटोस बंदरगाह ब्राजील का। यहाँ दिए गए बॉक्स में विश्व के प्रमुख सड़क मार्ग। पहला है पैन अमेरिकन महामार्ग जिसकी लंबाई अड़तालीस हजार किलोमीटर है। ऑस्ट्रेलियन महामार्ग चौदह हजार पाँच सौ किलोमीटर, ट्रांस साइबेरिया महामार्ग ग्यारह हजार किलोमीटर, ट्रांस कनाडा महामार्ग सात हजार आठ सौ इक्कीस किलोमीटर और स्टुअर्ट महामार्ग दो हजार आठ सौ चौंतीस किलोमीटर। आगे है लुफ्थांसा किस देश की विमान सेवा है? जर्मनी की। विश्व का सर्वाधिक व्यस्त महासागरीय मार्ग कौन सा है? उत्तरी अटलांटिक महासागर। विश्व के प्रमुख रेल मार्ग की बात करें तो सबसे पहला है ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग जो कि विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग है। कोप काहिरा रेल मार्ग अफ्रीका का सबसे लंबा रेल मार्ग। ऑस्ट्रेलियन अंतर महाद्वीपीय रेल मार्ग ऑस्ट्रेलिया का सबसे बड़ा रेल मार्ग। ट्रांस इंडियन रेल मार्ग दक्षिण अमेरिका का प्रसिद्ध रेल मार्ग है। और यूरोपीय पार प्राय महाद्वीप रेल मार्ग जो कि पेरिस को वार्सा से जोड़ता है, यानी पेरिस फ्रांस से पोलैंड के वार्सा तक जाती है।
आगे विश्व के तीन प्रमुख पुनर्निर्यात पतन कौन सा है? सिंगापुर, रॉटरडम और कोपेनहेगन। पोतभार प्रतिमान की दृष्टि से विश्व का व्यस्ततम बंदरगाह कौन सा है? चीन का शंघाई। अब यहाँ दी गई है विश्व के प्रमुख सामुद्रिक जलमार्ग। पहला है उत्तरी अटलांटिक जलमार्ग, प्रशांत महासागरीय जलमार्ग, केप ऑफ गुड होप जलमार्ग, कैरिबियन मैक्सिको जलमार्ग, पनामा नहर, स्वेज नहर, पश्चिमी यूरोप भूमध्य सागरीय हिंद महासागरीय जलमार्ग, दक्षिणी अटलांटिक एवं दक्षिणी अमेरिका के पूर्वी तटीय जलमार्ग, उत्तरी अमेरिका का पश्चिमी समुद्र तटीय जलमार्ग, प्रशांत महासागर, दक्षिणी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका एवं यूरोपीय जलमार्ग। आगे है विभिन्न नदियों पर महत्वपूर्ण पतन। नदी के नाम और पतन के नाम दिए गए हैं। राइन नदी पर स्थित है रॉटरडम पतन, एल्ब नदी पर है हैमबर्ग व ब्रांसविक, पराना नदी पर सांटाफे, ओडर नदी पर स्टैटिन और फ्रैंकफर्ट, सिन नदी पर मार्सेलिज, बेजर नदी पर ब्रीमेन और हार्नोवर, मिसिसिपी नदी पर न्यूऑर्लियंस, अमेजन नदी पर मनाओस, इक्विटॉस, मर्ले डार्लिंग पर बोर्की पतन और सिक्यांग नदी पर कैटन हांगकांग पतन स्थित है। विश्व का सबसे लंबा रेल मार्ग ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग है, जिसकी कुल लंबाई लगभग नौ हज़ार दो सौ नवासी किलोमीटर है। अब अगला चैप्टर हमारा मानचित्र यानी मैपिंग। बात करें तो आइसोगोनल रेखाएं क्या दर्शाती है? आइसोगोनल जो है वो समान चुंबकीय क्षेत्र को दर्शाने का काम करती है। अगला है आइसोबाथ, जो कि क्या दर्शाती है? समुद्र के भीतर समान गहराई वाले क्षेत्र को। आइसोबाथ समुद्र के गहराई क्षेत्र को मापता है। उच्चावच दिखाने का सबसे सही माध्यम कौन सा है? काउंटर लाइन यानी समोच्च रेखा। वर्षामापी यंत्र को क्या कहते हैं? Rain gauge. अब यहाँ दी गई है मानचित्र की रेखाएं, इसे आप लोग PDF में भी एक बार ध्यान से पढ़ लेंगे या वीडियो को पॉज करके। पहला है समोच्च रेखा, जो कि समान ऊंचाई वाले बिंदु को मिलाने के लिए। आगे है आइसोबाथ, समान गहराई के समुद्र जल को मिलाने वाली रेखा। समदाब रेखा, समान वायुदाब वाले स्थान को जोड़ने के लिए। आइसोबाथीथर्म, समुद्र के जल के समताप रेखा को। आइसोडापेन, समान परिवहन लागत रेखा। आइसोजियोथर्म, पृथ्वी के अंदर समताप रेखा। आइसोहेलाइन, समान लवणता के बिंदु को मिलाने वाली रेखा। आइसो आइसोहेल, समान सूर्यताप को अवधि को मिलाने वाली रेखा। सम वर्षा रेखा, समान वर्षा वाले स्थान को जोड़ने वाली रेखा। आइसोनिप, समान हिम स्थान को जोड़ने वाली रेखा। सम मेघ रेखा। आइसोनेफ, समान औसत मेघाच्छन्नता वाले स्थान को जोड़ने वाली रेखा।
आइसोफाइट समान ऊंचाई वाली वनस्पति की रेखा, सम भूकंपी रेखा समान भूकंपीय तीव्रता को मिलाने वाली रेखा, समताप रेखा समान ताप व ऊंचाई वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा, आइसोनोमल समतापीय विसंगति की रेखा, आइसोक्लान समान चुंबकीय नीति की रेखा, आइसोग्लास किसी प्रदेश में भाषाओं को विभक्त करने वाली सीमा रेखा, जनसंख्या चार्ट जनसंख्या आदि के लिए तैयार की गई विशिष्ट चार्ट, आइसोगेनिक लाइन समचुंबकीय नति रेखा, एगोनिक लाइन शून्य चुंबकीय नति रेखा, लेक्सोड्रम या र्यूबन लाइन मर्केटर प्रक्षेप पर किसी दो स्थानों को मिलाने वाली रेखा, प्लम्ब लाइन पृथ्वी की सतह से केंद्र को मिलाने वाली रेखा, समस्थिति आइसोस्टेसी साम अवस्था या भू सतह के संतुलन जो पृथ्वी पर हल्के शैल पदार्थों और भूमिगत भारी शैल पदार्थों में पाया जाता है। समवाहगति रेखा जहां मौसमी मानचित्र पर उन स्थानों को मिलाने वाली रेखा जहां पवन गति समान पाई जाती है। सम झंझा रेखा आइसोब्रंट समान तड़ित झंझा वाले स्थान को जोड़ने वाली मानचित्र रेखा और समदिक्पाती रेखा आइसोगोनल्स समान चुंबकीय ह्रास वाले स्थानों को जोड़ने वाली रेखा। आगे है प्रिज्मेटिक या प्रिज्मीय कंपास चुंबकीय दिक्मान मापने वाली यंत्र है। अब अगला है हमारा विविध, यानी कि आपको समझ में आ गया होगा कि हम लोग पहुंच गए हैं वर्ल्ड ज्योग्राफी के आखिरी चैप्टर में। चलिए जल्दी जल्दी इसे भी ख़त्म करेंगे मिसलेनियस को, और वर्ल्ड ज्योग्राफी इस प्रकार हमारा आज खत्म होगा। पहला पॉइंट है अंटार्कटिका का विस्तृत एवं संपूर्ण मानचित्र बनाने में किस देश के उपग्रहों से सहायता मिली है? कनाडा से। विश्व में शराब का बृहत्तम उत्पादक देश कौन सा है? फ्रांस। विश्व का प्रथम परमाणु बिजली घर किस देश में स्थापित किया गया था? रूस में। ब्राजील के कहवा बागानों को फेजेंडा के नाम से जाना जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका का उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र कहाँ स्थित है? केप कैनेडी फ्लोरिडा में। बोलीविया व पेरू के पठार, कोलंबिया का पठार, तिब्बत का पठार एवं मैक्सिको का पठार किस संरचना का उदाहरण है? अंतर पर्वतीय पठार का। विश्व की सबसे बड़ी प्रवाल भित्ति कोरल रीफ किस देश में स्थित है? ऑस्ट्रेलिया का ग्रेट बैरियर रीफ। पॉइंट है चेरनोबिल परमाणु आपदा अप्रैल उन्नीस सौ नवासी में यूक्रेन में घटित हुई थी। पीसा की झुकी मीनार किस देश में स्थित है? Leaning tower of Pisa Italy में। एलेसी पैलेस किस देश में स्थित है? फ्रांस में। सबसे अधिक डाकघर किस देश में है? पोस्ट ऑफिस भारत में। पॉइंट है विश्व भाषा के रूप में कार्य करने के लिए बनाई गई एक कृत्रिम भाषा का नाम एस्पेरो एस्पेरांटो है। ग्रैंड कैनियन किस देश में स्थित है? यूएसए। कैलाश मानसरोवर तीर्थ स्थल कहाँ स्थित है? चीन अधिकृत तिब्बत में। दक्षिण एशिया का सर्वाधिक नगरीकृत देश कौन सा है? पाकिस्तान। कोपाकबाना पुलिन किस देश में अवस्थित है? ब्राजील में। आगे विश्व का सबसे गहराई पर स्थित बिंदु कौन सा है? मेरियाना गर्त या चैलेंजर द्वीप। पॉइंट है, कोरल रीफ या जीवाश्म पट्टी प्राय कर्क एवं मकर रेखा के मध्य तटीय क्षेत्रों में पाई जाती है। सर्वाधिक ऊंचाई के बादलों की संरचना कैसी होती है? पक्षावस्तरी। विश्व में सर्वाधिक व्यक्तियों द्वारा बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? मंदारिन, जो कि एक चीनी भाषा है। ग्रैंड बैंक कहाँ स्थित है? उत्तरी अमेरिका के पूर्वी तट पर। वायुदाब सबसे कम कब होता है? ग्रीष्म ऋतु में। पॉइंट है, भूगोल में नवनियतिवाद के सिद्धांत का प्रतिपादन जी टेलर ने किया था। विश्व की सबसे लंबी शैल सुरंग कहाँ अवस्थित है? फिनलैंड में। सबसे कम जनसंख्या घनत्व वाला देश कौन सा है? कनाडा। पॉइंट, विश्व में देशों का कुल रेलवे लाइन की दृष्टि से सही अवरोही यानी बढ़ते से घटते क्रम में अमेरिका, चीन, रूस, तब भारत। भारत चौथे स्थान पर रेलवे लाइन की दृष्टि से। भारत के अतिरिक्त किस देश में तमिल एक प्रमुख भाषा है? श्रीलंका में। अत्यधिक तीव्र वर्षा के लिए कौन से बादल उत्तरदायी होते हैं? वर्षा स्तरीय मेघ। वायुमार्ग तथा वायु यातायात के विकास में किस देश का प्रथम स्थान है? यूएसए। टर्की किन दो सागरों के मध्य स्थित है? काला सागर और भूमध्य सागर। विश्व का विशालतम स्वर्ग क्षेत्र दक्षिण अफ्रीका में कौन सी पर्वत श्रेणियों में अवस्थित है? स्वर्ग क्षेत्र यह है बीट बाट सरेंडर दक्षिण अफ्रीका में। लाल सागर एक उदाहरण है अक्षीय द्रोणिका। अरब सागर में स्थित अधिकांश द्वीप संरचनात्मक दृष्टि से किस प्रकार के हैं? मूंगा द्वीप। आगे है मसाई जनजाति अफ्रीकी महाद्वीप के तंजानिया, केनिया और युगांडा देशों के मूल निवासी है मसाई जनजाति। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार हमारा वर्ल्ड ज्योग्राफी जो सीरीज चल रहा था NCERT Saar Sangrah से, एनसीईआरटी की जो हमारी बुक चल रही थी उसका आज ये वर्ल्ड ज्योग्राफी ऑलरेडी कंप्लीट। इसके पहले एक पार्ट आए थे, उसे आप लोग जो नहीं देखें वो ज़रूर देख लेंगे। हम लोगों ने आज कंप्लीट किया एनसीईआरटी से अगर बातें करें तो हिस्ट्री का तीन सेगमेंट, एंशिएंट, मेडिवल और मॉडर्न। साइंस का जो तीन सेगमेंट था, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो। पॉलिटी हमने कंप्लीट किया। ज्योग्राफी का दोनों पार्ट, इंडिया ज्योग्राफी और वर्ल्ड ज्योग्राफी कंप्लीट किया। साथ ही हमने इकोनॉमी को कंप्लीट किया।
अब क्या आपको चाहिए अगला चैप्टर जो हमें आप लोग कमेंट करेंगे, उसके बाद वह चैप्टर बनाई जाएगी। अब जो चैप्टर होंगे सब छोटे छोटे एक से डेढ़ घंटे के वीडियो आएंगे सभी, जिनमें आपको शायद बचे हुए पार्ट हैं वह है इन्वायरमेंट, कंप्यूटर, स्पोर्ट्स और अवार्ड, और शायद मिसलेनियस भी बाकी है। इस सभी का आप लोग हमें कमेंट करेंगे, इसमें आपको कौन सी चैप्टर चाहिए सब्जेक्ट, उसका ही अगला वीडियो हम बनाएंगे। आप लोग को जितने लोगों का एक जैसा समान कमेंट रहेगा, यानी समान वोटिंग पे उसी वीडियो को, उसी चैप्टर को सबसे पहले लाई जाएगी। उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहे होंगे। जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, जिससे आपको समय समय पर नोटिफिकेशन मिलता रहे। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर, लाइक, कमेंट्स ज़रूर करेंगे। PDF के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से PDF को डाउनलोड कर लेंगे और वहां पर दिए गए ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लेंगे, जहां पर आपको डेली दो टाइम क्विज कराए जाते हैं, जिसमें दो बजे दोपहर को और एक आठ बजे रात में कराई जाती है। जो लोग नए लोग हमसे जुड़ेंगे उन्हें PDF के लिए आप लोग टेलीग्राम पर जाएंगे और वहां पर सर्च करेंगे, आपको पिछले सभी PDFs मिल जाएंगे सीरीज वाइज। बहुत सारे लोगों का अक्सर कमेंट आ जाता है कि सर PDF नहीं मिल रहा। आप टेलीग्राम ग्रुप पर जाएंगे और वहां आपको सभी PDF मिल जाएंगे। वहां पर टेलीग्राम की यह सुविधा मौजूद है, जबकि व्हाट्सएप पर यह सुविधा नहीं है कि पिछला सभी PDF या जो भी बातें हैं वह मिल सके। चलिए, इसी उम्मीद के साथ आज का ये वीडियो हम लोग समाप्त करते हैं। अगला चैप्टर हमें कमेंट जरूर करके बताएंगे और इसी के साथ जय हिंद, धन्यवाद।